Hello and welcome everyone, we are live. कैसे हैं सब लोग? We are absolutely live. एक मिनट रुकिए बच्चों, एक मिनट रुकिए। बिफोर वी गेट स्टार्टेड मैं कुछ चीजें चेक कर रहा हूं। Okay, yes yes yes, I can, I can hear me myself. If you can hear me, see me, hit the like button right now. अगर आप मुझे सुन सकते हैं, सकते हैं, देख सकते हैं तो definitely hit the like button right now. और इस लेक्चर को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए। अगर आपने Unacademy JEE यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल भी सब्सक्राइब हो जाना चाहिए और ये वीडियो लाइक हो जाना चाहिए। और यार दिल्ली, I know Omicron के काफी अपडेट्स आ रही हैं, बट हम आपको अपडेटेड रखेंगे कि जो नेक्स्ट, अ, आपका मीटअप होगा वो दिल्ली में ही होगा। T dot M E slash Delhi meetup, ये Telegram Channel है, इसका पार्ट आप जरूर बन जाइए। और आप मुझे हर जगह फॉलो कर सकते हैं। मेरा आईडी है at the rate Namo Kaul, ठीक है। और आप हमारी इंडिया की नंबर वन टीम को भी फॉलो करना ना भूलें। चलो अब स्टार्ट करते हैं। उसके अलावा you can join my Telegram channel बच्चों, Unacademy JEE का जो Telegram Channel है, इंडिया की नंबर वन टीम यहाँ पे है, T dot M E slash live JEE. उसके अलावा T dot M E slash Namo chat, you can be a part of this Telegram channel as well, ठीक है। और आज आपको पता चलेगा कि आप इसमें मेरे साथ कैसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। So all of you can contact me now. तो T dot M E slash Namo chat, इसका पार्ट बन जाइए, इसका भी पार्ट, पार्ट बन जाइए अभी के अभी। उसके अलावा अगर आप मेरी सारी स्पेशल क्लासेस फ्री में देखना चाहते हैं, मेरी ही नहीं अनअकैडमी की सारी स्पेशल क्लासेस, आप नमो कोड यूज करके अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन को अनलॉक कर सकते हैं। बेसिकली अनअकैडमी की स्पेशल क्लासेस को अनलॉक कर सकते हैं, सारे टीचर्स की पूरी टीम की special classes millions of minutes आपके लिए अनलॉक हो जाएगा, ठीक है। And thank you so much बच्चों for making me one of the most followed teachers in the country today. खाली अनअकैडमी में नहीं, खाली iit jee में नहीं, अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। मैं इसके लिए आपका बहुत बड़ा आभारी हूं। उसके अलावा जल्दी से देख लीजिए live daily dot me slash JEE, ऐसा पहली बार हुआ है सत्रह अठारह सालों में पंद्रह से बीस लाख बच्चे इसको डेली बेसिस पे फॉलो करते हैं। ये गोल्डन माइन है। यहाँ पे आप सारे लेक्चर, सारे notes एक जगह पे मिल जाते हैं इस माइक्रो वेबसाइट पे। तो आपको खाली जाना है live daily dot me slash JEE पे अगर आपके पास फोन और इंटरनेट है, और आप इसको इजीली एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है ना। उसके अलावा मैं आपको यह भी बताना चाहता हूं, हार्ट्स आते रहने चाहिए। अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हैं। अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन अगर आप लेंगे तो आपको एक बहुत अच्छा लाइव क्लास एनवायरनमेंट मिलेगा, live polls, leader boards, live doubt solving, solving interaction with the best content. आप जस्ट सोचिए, एवरी फोर्थ सेशन यहाँ पे इतना इंटरैक्टिव होता है कि आप अपने डाउट्स पूछ सकते हो, लाइव डाउट्स पूछ सकते हो। आपने डाउट अपलोड किया, टीचर ने उसको सॉल्व किया, the entire class benefits. Not just this, खाली यही नहीं, आप, आप तो वॉइस कॉल का भी फीचर है। तो अगर टेक्नोलॉजी की बात करें तो, अ, अनअकैडमी नंबर वन है। अगर आप वीकली टेस्ट सीरीज और, अ, उसकी बात करें तो यार इंडिया की बेस्ट टेस्ट सीरीज आपको यहाँ पे मिलती है। क्यों मिलती है मैं आपको बताना चाहता हूं, क्योंकि JEE को एग्जैक्टली सिमुलेट करती है और ये आपको ये भी बताती है कि आप कहां लाए करते हैं और क्या चीज आपकी लैकिंग है, क्या आपका अच्छा चल रहा है, everything you know you get to know. I wish I had something like this. उसके अलावा the thing that makes Unacademy number one, Unacademy को नंबर वन क्या बनाता है? अगर अनअकैडमी नंबर वन प्लेटफॉर्म है तो क्यों है? That is the reason, because यहां पे इंडिया की नंबर वन टीम पढ़ाती है, the JEE live daily team. The JEE live daily team जो इंडिया के पहले ऑथर्स हैं, and they are also the authors of the top rank series, they are also The teachers who are followed by 15 to 20 lakh students on a daily basis. यहाँ पे उसके अलावा आपके, अ, साथ हैं वाइब्रेंट बंसल्स न्यूक्लियस, कोटा की टॉप टीचर्स। उसके अलावा the China batch, the Chaitanya Narayana batch, वो भी आपको अनअकैडमी पे मिल जाता है। और उसके अलावा 30 plus top teachers, top authors of the country आपको यहाँ पे पढ़ाते हैं। You name it and we have it बच्चों। जीआरबी बुक्स हो गया, आप देखिए Cengage publication, Arihant publication, everything is right here for you. उसके अलावा टॉप रिजल्ट्स, ऐसा पहली बार हुआ है कि यार ऑनलाइन में 100 परसेंटाइल 3 बार लगातार और उसके बाद ऑल इंडिया रैंक 1 आपके सामने है। तो अगर आप भी अगेन, अगेन मैं हमेशा बोलता हूं रैंक 1 से लेकर रैंक 1000 शायद ही ऐसी कोई रैंक होगी जो इन टीचर्स ने प्रोड्यूस नहीं करी है बच्चों। उसके अलावा यार अगर आप अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं, if you are taking the Unacademy subscription plus या आइकॉनिक, तो आप लेने से पहले ये कोड यूज कर सकते हैं, नमो या NAMOLIVE या मैक्स, ये तीनों कोड्स आपके लिए वर्क करेंगे। इंस्टेड ये बहुत ही सिंपल है, आप ये कोड यूज कर सकते हैं नमो या एम ए एक्स, इससे आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिलेगा। इलेवेंथ, नाइन्थ और टेंथ का सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं अगर आप, if you are taking the eleventh, ninth और टेंथ सब्सक्रिप्शन, ये वाले, uh, 24 months and 30 months are enough for you. अगर आप ट्वेल्थ एंड ड्रॉपर हैं तो आप ये ले सकते हैं। इसको आप, हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, बट, uh, मैं आपको एक बार ये बता सकता हूं कि यार ये जो पासवर्ड या कोड है इससे आपको मैक्सिमम बेनिफिट मिलता है अनअकैडमी पे। आइकॉनिक में कुछ एक्स्ट्रा चीजें होती हैं जो आपको प्लस में नहीं मिलती है, तो ये सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे। I know ये थोड़ा सा ब्लर्ड है, है ना, इसको हम थोड़ा सा करेक्ट भी करा देंगे in the, from the next classes, but हाँ please make a note of these codes, या आप, अ, जब भी अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन लेंगे तो आपको मैक्सिमम बेनिफिट यहाँ पे मिल जाएगा। एक मिनट, अ, तो एक बार ज-, इसको जस्ट चेक, आई थिंक कुछ इशू है, है ना। ओके, आगे बढ़ते हैं। तो यार टॉप रैंकर सीरीज भी आपको एंड में, we will also discuss in the end the top ranker series challenger, the TRS challenger which is from your top ranker series book, ठीक है। So can we begin, start करें आज का लेक्चर स्टार्ट करें? तो चलो स्टार्ट करते हैं। Kundt's tube experiment, let us start with the Kundt's tube experiment. अब ये कुंट्स ट्यूब एक्सपेरिमेंट क्या है, कब हुआ, कैसे हुआ, इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे आज, ठीक है, इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। So let us get started. Kund basically उस एक्सपे-, जो, अ, एक्सपेरिमेंट जिसने कंडक्ट किया था कुंट्स ट्यूब, ठीक है ना, तो ये उसके नाम पे है कुंट्स ट्यूब एक्सपेरिमेंट। तो कुंट्स ट्यूब एक्सपेरिमेंट में पहले तो होता क्या था and how is it similar to the organ pipes. तो देखो ये ग्लास ट्यूब ही है जिसका एक एंड स्टेशनरी है, तो बेसिकली ये एक, एक ऑर्गन पाइप की तरह, so this is very similar to an organ pipe जिसमें एक एंड क्लोज्ड है। यहां पे एक स्टैंडिंग वेव बन सकती है अगर यार यहां से आप डिस्टर्ब करना स्टार्ट करो, ठीक है ना, अगर आप यहां से साउंड को डिस्टर्ब करना स्टार्ट करो तो आप ये देख सकते हैं यार ये एक वाइब्रेटिंग डिस्क है और ये एक स्टेशनरी डिस्क है। तो अल्टीमेटली होता क्या है, एवरीवन प्लीज अंडरस्टैंड, होता यह है कि आप यार यहां पे हथौड़े से, तो अगेन you have a हथौड़ा, हथौड़े से आप कॉपर रॉड को, कॉपर रॉड को मारते हो तो ये फंडामेंटल मोड में वाइब्रेट करने लग जाती है। कॉपर रॉड किसी फ्रीक्वेंसी से वाइब्रेट करने लग जाती है, इट इज क्लैम्प्ड हियर, यहाँ पे कॉपर रॉड क्लैम्प्ड है, ठीक है ना। तो यार ये क्लैम्प्ड रॉड का आपने पढ़ रखा था, ये इसको अलग से करेंगे, बहुत सिंपल है, ट्रस्ट मी, बहुत ज्यादा सिंपल है। तो आपने जब इसको क्ला-, अ, क्लैम्प्ड रॉड को, है ना, इस कॉपर रॉड को जो यार यहां से क्लैंप हो चुकी है, प्लीज अंडरस्टैंड दिस, ये जो कॉपर रॉड है जिसको आपने यार यहां पे क्लैंप कर दिया है ऐसे, ठीक है, इसको जब आप रोट-, वाइब्रेट करते हो, प्लीज अंडरस्टैंड दिस, जब आप इसको वाइब्रेट करते हो तो ये फंडामेंटल मोड में वाइब्रेट करने लग जाती है, ठीक है, किसी फ्रीक्वेंसी में वाइब्रेट करने लग जाती है, उसी फ्रीक्वेंसी में ये डिस्क भी वाइब्रेट करने लग जाती है, उसी फ्रीक्वेंसी में ये डिस्क भी वाइब्रेट करने लग जाती है, और उसी फ्रीक्वेंसी में तुम्हारी एयर, जो एयर कॉलम है यहाँ पे, वो भी वाइब्रेट करने लग जाता है। और अगर यार ये भी एक रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी में वाइब्रेट करने लग गई, ये फंडामेंटल मोड में वाइब्रेट कर रही है, और यार यहाँ पे भी कोई रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी मिल गई, अगर यार यहाँ पे भी कोई रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी मिल गई तो आपको पता है यार यहाँ पे एक स्टैंडिंग वेव बन जाएगी। कहीं कहीं air particles you know stationary wave में टू ए एम्पलीट्यूड से ऑसिलेट करेंगे, कहीं बिल्कुल नहीं करेंगे। तो ऑब्वियसली बात है जहां जहां ऑसिलेट करेंगे, एवरीवन प्लीज अंडरस्टैंड दिस, जहां जहां ऑसिलेट करेंगे, यार ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज है, जहां जहां यहाँ पे स्टैंडिंग वेव कुछ ऐसी बन जाएगी, प्लीज अंडरस्टैंड दिस, यहाँ पे स्टैंडिंग वेव कुछ ऐसी बन जाएगी, ठीक है ना, <clears throat> ये आप देख सकते हैं बहुत ईजिली, ठीक है, ऐसी एक स्टैंडिंग वेव बन जाएगी। इसको मैं आराम से बना के दिखाऊंगा आपको, एक मिनट रुकिए, just a minute. I hope आप ये देख पा रहे हैं, एक स्टैंडिंग वेव बन जाएगी और उसमें नोड्स और एंटी नोड्स बन जाएंगे। और यार यहाँ पे एक बहुत ही लो डेंसिटी का पाउडर होता है, it can also be thermocol balls, तो इसीलिए ये हीप्स बन जाती हैं। ये हीप्स क्यों बनती है? ये हीप्स इसलिए बनती है, मैं आपको बताना चाहता हूँ यार, यहाँ पे देख लीजिए, हाँ यहाँ पे एक ऐसी स्टेशनरी वेव बन जाएगी किसी ना किसी ओवरटोन की। बट प्लीज अंडरस्टैंड यार यहाँ पे ये वर्क कैसे करता है, प्लीज यार ये समझना बहुत जरूरी है। Before we even start with this, before we even start with this, अब सुनना मेरी बात, इसको स्टार्ट करने से पहले, इसको समझाने से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूं होता क्या है एक kundt's tube experiment में। होता क्या है? होता यह है कि यार हम एक, ये एक सेटअप ऐसा कुछ होता है, ऐसा कुछ सेटअप होता है यार, एक बेसिकली कुंट, इस ट्यूब को kundt's tube कहते हैं, है ना। और यार ये एक तरीके से एक क्लोज्ड ऑर्गन पाइप की तरह, it's like a closed organ pipe. अब यार यहां पे ये जो रॉड है इसको आपने हथौड़ा मारा, प्लीज अंडरस्टैंड दिस, अगर आपने इस रॉड को हथौड़ा मारा, अगर मैंने इस रॉड को ऐसे हथौड़ा मारा तो हथौड़ा मारते ही ऑब्वियसली बात है यार ये ऐसे रोटेट करने, मतलब वाइब्रेट करने लग जाएगी, वाइब्रेट करने लग जाएगी, ऑसिलेट करने लग जाएगी। तो यार ये कोई हार्मोनिक पकड़ लेगी और ये बेसिकली ये फंडामेंटल में रॉड जो है आपकी, रॉड आपकी रेजोनेट करने लग जाती है फंडामेंटल में, fundamental, let's call this fundamental frequency, ठीक है। रॉड आपकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी में वाइब्रेट करने लग जाती है, fundamental frequency, minimum possible frequency. Obviously बात, बात आपको पता ही है यार, यहाँ पे नोड है तो यार यहाँ पे एंटी नोड होगा, यहाँ पे एंटी नोड होगा, है ना। ये फंडामेंटल मोड है, ये सबसे छोटी फ्रीक्वेंसी पॉसिबल है या सबसे बड़ी वेवलेंथ पॉसिबल है इस रॉड में। और ऑब्वियसली बात है अगर ये रॉड ऐसे ऐसे वाइब्रेट करने लग गई तो सेम वाइब्रेशन डिस्क को मिलेगा, सेम वाइब्रेशन डिस्क को मिलेगा और यही वाइब्रेशन डिस्क का ट्रांसमिट हो जाएगा एयर में। तो frequency never changes, frequency generally transmit हो जाती है, आपको तो पता ही है फ्रीक्वेंसी ट्रांसमिट हो जाती है। तो सेम चीज, तो यार यहां पे जो फंडा होता है, मेन फंडा ये होता है कि F of rod, frequency of the rod is equals to frequency of the air column. यहां पे एयर जो रेजोनेट करने लग जाती है frequency of the air column, ठीक है। आई होप आपको ये बात समझ में आ रही है, ठीक है ना। बट यार ऐसा कुछ होता है कि सब कुछ फिट हो जाता है यार, यहां पे भी एक रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी आ जाती है, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी आ जाती है, और यार यहां पे भी कोई ना कोई रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी आ जाती है, कोई ना कोई हार्मोनिक पकड़ लेता है, ये कोई ना कोई हार्मोनिक पकड़ लेता है। जैसे कि मैंने अब बताओ यार, this is like a closed, this is like a closed organ pipe, है ना, क्लोज्ड ऑर्गन पाइप। अब इसको मैं प्रेस कर रहा हूं यार, यहां पे आवाज अच्छे से आ रही है, मतलब ये एक आ, मतलब स्टैंडिंग वेव बन चुकी है इसमें। इसको अगर मैं डिस्टर्ब करता हूं तो दे, देखो बनेगी नहीं, देखो नहीं बन रही है, डैम्प हो रही है। हाँ, तो एक पर्टिकुलर, now understand, एक पर्टिकुलर लेंथ पे, एक पर्टिकुलर लेंथ पे इसमें वो स्टेशनरी वेव बन गई। तो आपने देखा एक पर्टिकुलर लेंथ पे बन, बन गई। तो यार एक kundt's tube experiment में हमेशा ध्यान रखना यार, यहां पे एक स्टेशनरी वेव बन जाएगी, यहां पे एक स्टेशनरी वेव बन जाएगी, और ऑब्वियसली बात है इसकी फ्रीक्वेंसी और इसकी फ्रीक्वेंसी सेम होगी, ठीक है ना। बस इतनी सी बात याद रखना। एक Kundt's tube experiment is so easy, it is super easy. ध्यान से इसको विजुअलाइज करो। kundt's tube experiment में क्या होता है, आप कॉपर रॉड को हथौड़ा मारते हो, ये रेजोनेट करने लग जाती है फंडामेंटल मोड में। ये फंडामेंटल मोड में करती है, ये कोई ना कोई मोड में करती है, कोई ना कोई रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी हो जाती है, इसीलिए इसको रेजोनेटिंग चेंबर कहते हैं, है ना। यार यहां पे भी कोई ना कोई हार्मोनिक, कोई मतलब बेसिकली कोई रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी आ जाती है यहां पे, है ना, कोई resonant frequency. It can be anything, it can be fundamental mode, it can be मतलब, बट जनरली मतलब कोई ना कोई होगी, है ना, कोई ना कोई आपकी स्टैंडिंग वेव बन जाएगी, है ना। एयर में स्टैंडिंग वेव ऐसे बनती है, है ना, ये this is like a standing wave in the string and this is in the air, है ना। यार ये देखो नोड है, यहाँ पे एयर मॉलिक्यूल्स मूव नहीं कर रहे, यहाँ पे एयर मॉलिक्यूल ज्यादा ज्यादा मूव कर रहे हैं, एंटी नोड पे ज्यादा ज्यादा मूव कर रहे हैं। तो आपको ये दिखा रखा था स्ट्रिंग में ऐसा होता है, और स्ट्रिंग कोई अगर आप एयर में देखोगे स्ट्रिंग में यार S H M, S H M ऐसे होता है पार्टिकल्स का, यहाँ पे एस एच एम ऐसे ऐसे होता है पार्टिकल का। This is longitudinal, uh, simple harmonic wave, ठीक है ना। तो I hope अब आपको ये बात समझ में आ रही है, बहुत अच्छे से विजुअलाइज हो रही है, बहुत बढ़िया बात है। तो this is the fundamental frequency of the rod and this is, और यार यहां पे ये दोनों फ्रीक्वेंसीज बराबर होंगी, ये वाली फ्रीक्वेंसी इस फ्रीक्वेंसी के बराबर होगी, यहां पे एक रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी होगी, यहां पे फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी होगी। ये होता है kundt's tube experiment, और इसका मेन कॉन्सेप्ट होता है कि ये दोनों फ्रीक्वेंसीज बराबर हैं, ये दोनों फ्रीक्वेंसीज बराबर हैं, ठीक है ना। और आपको कुछ नहीं रटना है, मैं इसका फॉर्मूला भी आपको लर्न नहीं करवाने वाला हूं, इंस्टेड फॉर्मूला आप हर बार डिराइव करोगे इन the, अ, जो आपका, बस ये कॉन्सेप्ट लेके जाओगे आप, आपके सारे सवाल बनेंगे। Let me show you इसके कैसे कैसे सवाल बनते हैं। Let's have a look at this question. ये तो बहुत ही सिंपल एक, अ, kundt's tube का बेसिक क्वेश्चन है। उसके बाद एक और क्वेश्चन है जहां पे मल्टीपल गैसेस हैं, मल्टीपल गैसेस है, फिर आप इस क्वेश्चन को भी करोगे और बहुत आसानी से करोगे, बहुत आसानी से करोगे। तो प्लीज I hope आप ये बात समझ पा रहे हैं, है ना, ये आप ये बात समझ पा रहे हैं। फिर से मैं आपको let me वाकिफ कराता हूं और ये क्लियर विजुअलाइजेशन भी करेंगे, kundt's tube को देखेंगे कि एग्जैक्टली होता क्या है इसमें। तो अब यार इसको ध्यान से देखो, फिर से let's get back to this. तो यार अब यार एक kundt's tube में होता यह है कि यार एक डिस्क है ना, now this is a kundt's tube है ना, ठीक है। अब ये जो यहाँ पे बनी हुई है ये एक kundt's tube है, uh, इज इट फाइन एवरीथिंग, है ना, है ना, ये एक kundt's tube है, ठीक है। और इस kundt's tube में आपको ये समझना पड़ेगा ये एक फिक्स्ड है, ये फिक्स्ड डिस्क है, ये हिलेगी नहीं, ये फिक्स्ड डिस्क है, ये हिलेगी नहीं। बट यार ये डिस्क ग्रीन है, ये हिल सकती है, it is a vibrating disc, है ना, क्योंकि ये इसके साथ अटैच्ड है तो ये एक वाइब्रेटिंग डिस्क है, है ना, ये एक वाइब्रेटिंग डिस्क है, है ना। तो ऑब्वियसली बात है अगर ये डिस्क वाइब्रेट कर रही है, है ना, तो बेसिकली यार आप सोचो यार यहाँ पे एयर मॉलिक्यूल्स हिलेंगे, यहाँ पे एयर मॉलिक्यूल्स हिलेंगे, है ना, यार यहाँ पे एयर मॉलिक्यूल्स नहीं हिलेंगे। तो अब आप ये सोचो यार यहाँ पे जो स्टेशनरी वेव बनी है, यहाँ पे जो स्टेशनरी वेव बनी है उसका यार यहाँ पे नोड होगा फॉर श्योर, यहाँ पे उसका नोड होगा।
और यार यहाँ पे उसका एंटी नोड होगा बच्चे, यहाँ पे उसका एंटी नोड होगा, फिर यार यहाँ पे इसका नोड होगा, है ना, फिर यार यहाँ पे उसका नोड होगा। बेसिकली अगर एक स्टेशनरी वेव बन गई है अंदर, है ना, नोड नोड एंटी नोड। अब आपको पता है, अब अगर आपको पता है कि यार यहाँ पे एयर मॉलिक्यूल ज्यादा ज्यादा ऐसे हो रहे हैं, तो यार दे विल, ये जो एयर मॉलिक्यूल्स इतना हिल रहे हैं, ये जो एयर मॉलिक्यूल्स यार यहाँ पे इतना ज्यादा हिल रहे हैं, तो वो बेसिकली ये जो लाइकोपोडियम पाउडर होता है इसमें ना, इसमें एक लाइकोपोडियम पाउडर होता है, उसको लाइकोपोडियम पाउडर भी कहते हैं। और कई कई जगह हम लाइकोपोडियम पाउडर की जगह, लाइकोपोडियम पाउडर की जगह हम थर्मोकॉल भी यूज कर लेते हैं, समथिंग लाइट, समथिंग लाइट, ठीक है ना। इज दिस क्लियर? क्या आपको ये बात समझ में आ रही है? क्या आपको ये चमक रहा है जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं? Are you able to visualize what happens in the in a kundt's tube? पहले kundt's tube से वाकिफ हो जाओ, नहीं तो फिर कुछ रटना नहीं पड़ेगा, सिंपल है, इससे वाकिफ हो जाओ। ये फंडामेंटल मोड में मौ-, ये जो रॉड होती है, ये रॉड होती है, क्लैम्प्ड रॉड है, है ना, ये, ये फंडामेंटल, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी में, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी में आपकी रॉड वाइब्रेट करती है, ऑसिलेट करती है, ठीक है। इसकी लेंथ गिवन होती है क्योंकि रॉड आपकी है, आपको पता है, है ना, इसकी आपको लेंथ पता है, इसका, इसकी आपको डेंसिटी पता है, इसका यंग्स मॉडुलस पता है। अगर कॉपर की रॉड है तो आपको पता है कॉपर का यंग्स मॉडुलस क्या होता है, कॉपर की डेंसिटी क्या होती है, और लेंथ ऑफ द रॉड आपको पता ही है, आपने मेजर कर ली। तो you know everything about this rod, you know everything about this rod and the velocity. इसमें जो वेव की वेलोसिटी होगी, है ना, इसमें जो वेव की वेलोसिटी होगी वो भी आपको पता है। वेव की वेलोसिटी क्या होती है रॉड में, वेव की वेलोसिटी क्या होती है, है ना, under root of Y by rho, E by rho, ठीक है ना। वेव की वेलोसिटी इन रॉड क्या होती है, under root of Y by rho, E by rho, है ना। साउंड में पढ़ाया था ना modulus of elasticity, under root of modulus of elasticity upon the density, ठीक है ना। तो आपको पता है। तो यार यहाँ पे जो मेन फंडा होता है यार, यहाँ पे एक स्टैंडिंग वेव बनी है, यहाँ पे एक स्टैंडिंग वेव बनी है। प्लीज अंडरस्टैंड दिस। रॉड में you need to understand this very very important. Rod में एक स्टैंडिंग वेव बनी है 1, और यार यहाँ पे भी एक स्टैंडिंग वेव 2 बनी है, स्टैंडिंग वेव 1, स्टैंडिंग वेव 2, ये बनी है रॉड में, ये बनी है एयर में, ठीक है। इन दोनों, ये जो दोनों स्टैंडिंग waves हैं, ये एक स्टैंडिंग वेव है, ये एक स्टैंडिंग वेव है, है ना, दोनों हार्मनी में। ये fundamental mode, uh, fun-, fundamental resonant frequency में है और ये किसी ना किसी ओवरटोन में है, है ना। यहाँ पे बच चुका है, ये अच्छा खासा बच चुका है। और तुम्हें कैसे पता बच चुका है? तुम्हें इसलिए पता है क्योंकि तुमने देख लिया, हाँ हीप्स बन रही हैं, तुमने देख लिया, ठीक है, तुमने देख लिया हीप्स बनी हुई है। अब देखो इसमें तुमने खाली स्पीकर यूज किया है, इस kundt's tube में तुमने खाली स्पीकर यूज किया है, स्पीकर भी यूज कर सकते थे, तुम्हें इतना ये तामझाम लगाने की क्या जरूरत थी कि तुम यार इसको, ये, ये तो बहुत ही ट्रेडिशनल सेटअप हो गया, बट ये ऐसे किया गया था अपने टाइम में, इसलिए हम इसको ऐसे पढ़ते हैं, है ना। तो एवरीवन इज अंडरस्टैंडिंग दिस, इससे अच्छा सवाल बनता है, बहुत प्यारा सवाल बनता है। बट अंत में ये एक स्टेशनरी वेव बनी, ये एक स्टेशनरी वेव बनी। कॉन्सेप्ट क्या है? Concept is very very simple. The concept of kundt's tube, इस कॉन्सेप्ट को याद रखो, बाकी सब चीजें बेकार है, बाकी सब चीजें बेकार है। ये कॉन्सेप्ट सबसे इंपॉर्टेंट है, that the frequency of the rod, the frequency of the rod is equal to the frequency of the air column, ठीक है। ये सबसे इंपॉर्टेंट है जो यहाँ पे मैंने कॉन्सेप्ट लिखा है। दिस कॉन्सेप्ट इज गॉड, है ना। Frequency of this rod is equal to the frequency of air here. क्या आपको ये बात समझ में आ गई है बच्चों? kundt's tube का ये एक्सपेरिमेंट आपको समझ में आ गया? Frequency of the rod here is equal to the frequency of the air column over here. क्या आपको ये सारी चीजें समझ में आ गई हैं? जल्दी से बताओ, हाँ या ना बोलो। Is this absolutely clear? Absolutely clear, ठीक है।
ओके, अब आगे बढ़ते हैं। Now let's let's move on, ठीक है। अब इसको देखते हैं। तो यार अब आपको ये बात समझ में आ गई, Kundt's tube concept, F rod is equals to F air, बड़ा मतलब बड़ा बढ़िया है, है ना, ठीक है। अब यार आप यहाँ पे क्या नोटिस कर सकते हो, अब देखो इसकी रॉड से आपको इसकी वेवलेंथ मिल जाएगी, क्योंकि आपको पता है यार ये लैम्डा बाय है ना, लैम्डा रॉड बाय फोर है, ये लैम्डा बाय फोर है, तो आपको lambda by four plus lambda by four is equals to L naught, तो आपको यार यहाँ की वेवलेंथ पता है। तो यार एफ रॉड क्या होता है, है ना, V is equals to F lambda होता है, है ना, तो आपको पता है F is equals to V by lambda होता है। तो यार यहाँ से एक और चीज कह सकते हैं, velocity of rod upon velocity of rod upon lambda of rod, ठीक है, है ना, is equals to velocity of gas, velocity of sound in gas, है ना, in this gas it can be air, H two, whatever, है ना, in this gas is equals to lambda in gas. मतलब इसकी वेवलेंथ और इसकी वेवलेंथ आपको पता है, ठीक है, आप निकाल सकते हो, इसकी लेंथ से निकाल सकते हो और इसको मेजर कर सकते हो। यार ये हीप का डिस्टेंस और ये हीप का डिस्टेंस, दो हीप्स के बीच का, ये दो पीक्स का डिस्टेंस आप मेजर कर सकते हो, और इसको लेंथ ऑफ हीप कहते हैं, इसको लेंथ ऑफ हीप कहते हैं और इसको कहते हैं एल नॉट, ठीक है ना। तो एल नॉट से आपको इसकी वेवलेंथ मिल गई, है ना, इसकी wavelength by four, wavelength by four, है ना, wavelength by four plus wavelength by four is L naught. और यार यहाँ पे हीप का distance L H is equals to, यार ये लैम्डा बाय टू नहीं हो जाएगा ये, ये डिस्टेंस, क्योंकि आपको पता है ये तो एक क्रेस्ट है, एक क्रेस्ट मतलब लैम्डा बाय टू है ना, समझ गए मेरी बात। ये एक लैम्डा होता है बच्चों, ठीक है, ये एक लैम्डा होता है, ये लैम्डा बाय टू होगा, so lambda by two is equals to L H. तो आपने विजुअली देखा इसकी लेंथ पता है, इसकी भी लेंथ पता है, तो यार यहां से इसकी वेवलेंथ निकाल दी, यहां से इसकी वेवलेंथ निकाल दी, तो अल्टीमेटली आपने देखा देखी में, please understand the concept is so simple, आपने ये भी निकाल लिया लेंथ को देख के, आपने ये भी निकाल लिया लेंथ को देख ले देख के, और यार ये तो आपको पता ही है वी रॉड क्या है, वी रॉड क्या है, है ना, यार यहां पे लिख सकते हैं वेलोसिटी ऑफ, यार यहां पे अगर कोई वेव होगी, है ना, इसके अंदर जो वेव है ये क्या होगा, under root of E by rho, modulus of elasticity for solid is Young's modulus Y by rho. बस डन है जी। आपको ये पता है, आपको ये पता है, ये पता है, आप वेलोसिटी ऑफ गैस निकाल सकते हो, मतलब velocity of sound in air या एनी मीडियम निकाल सकते हो। क्या आपको ये बात समझ में आ गई एवरीबॉडी? क्या आपको ये बात समझ में आ गई? मतलब मैं आपको ये रटवाने नहीं वाला हूं, ये जो फॉर्मूला होता है मैं आपको ये बिल्कुल नहीं रटवाना चाहता हूं। इंस्टेड अगर आप इसको रटना चाहते हो तो रट लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट अगर आपने इसको रट लिया तो आपकी हालत खराब होने वाली है इन क्वेश्चंस लाइक दिस, है ना। इन क्वेश्चंस लाइक दिस आपको समझ में नहीं आएगा करना क्या है, क्योंकि यार ये एक एडवांस्ड kundt's tube है। इंस्टेड में यार यहाँ पे एक और ट्यूब भी लगा सकता हूं, ठीक है। आई होप आपको ये बात समझ में आ रही है। अब हम kundt's tube का पढ़ते हैं कि जब आप किताब को छूते हो तो आप डर जाते हो, क्योंकि kundt's tube में एक कुछ ऐसा दिखता है और लिखा क्या होता है, लिखा कुछ ऐसा होता है, प्लीज अंडरस्टैंड दिस, लिखा कुछ ऐसा होता है, है ना, लिखा कुछ ऐसा होता है, एक मिनट रुको, लिखा उसमें ऐसा होता है कि this, uh, experiment is used to calculate and compare, calculate and compare. पहले मतलब यार यहाँ पे वेलोसिटी इन गैस, मतलब velocity of sound in this gas, अगर एयर है तो velocity of sound in air निकाल सकते हो उसे, है ना। Calculate and compare Calculate and compare sound speeds in different gases, है ना, है ना, calculate, calculate sound speed, sound speed in gases, in gaseous media, ठीक है। मतलब वेलोसिटी ऑफ साउंड्स को या तो कंपेयर करने में मदद करता है kundt's tube experiment. कंपेयर कब करता है? जब आपको ऐसे दे रखा होता है कि यार यहाँ पे एक गैस है, यहाँ पे एक गैस है, देखो यार यहाँ पे आपको एयर दे रखी है, यहाँ पे आपको एयर दे रखी है और यहाँ पे आपको CO2 दे रखी है, कार्बन डाइऑक्साइड, है ना। तो आपको ये बेसिकली कंपेयर करने में मदद करता है, है ना। बट कॉन्सेप्ट हमेशा याद रखना, कॉन्सेप्ट हमेशा याद रखना, अगर आपको कोई बोले kundt's tube experiment आपको करना है तो आपको ये बनाना आना चाहिए, आपको ये बनाना आना चाहिए। अब देखो मैं आपको बनाना सिखा देता हूं। अगर कोई बोले kundt's tube का क्वेश्चन है, कोई अगर आपको बोले kundt's tube का क्वेश्चन है, तो कोई नहीं, पहले एक रॉड बना दो जिसपे हथौड़ा मारोगे, ठीक है ना। एक हथ-, ये रॉड बना दो, क्लैम्प्ड, अ, रॉड बना, बना दी सर, है ना, बना दिया आपने, ठीक है, बना दी जी। अब यार यहाँ पे आपने ऑब्वियसली बात है एक, एक ये डाल दिया, है ना। Now this is a vibrating disc, आपको ये बात समझ में आ गई। अब आपको पता है इस पे आप हथौड़ा मारोगे तो यार ये फंडामेंटल मोड में हमेशा kundt's tube में ये फंडामेंटल मोड में एक स्टेशनरी वेव बना देगा, टंग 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 ऐसा ऑसिलेट करने लग जाएगी, है ना। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको ये करना है कि यार यहाँ पे आपने वो ट्यूब बना दी, kundt's tube, जो जिसको मेन kundt's tube कहते हैं, ठीक है, जिसको मे-, मेन kundt's tube कहते हैं। और अब इस kundt's tube के अंदर आपने अब यार ये एक फिक्स्ड, अब नाउ दिस इज फिक्स्ड, ठीक है, ये फिक्स्ड है, है ना, ये एक फिक्स्ड है, मतलब ये फिक्स्ड डिस्क है। यहाँ पे, यहाँ पे आपका वो, अ, एयर मॉलिक्यूल्स ऑसिलेट नहीं कर सकता, नहीं कर सकता। Now what is a very important thing here, what is a very important thing to observe कि यार ये एक वाइब्रेटिंग डिस्क है, this disc will vibrate and this disc is fixed. तो ऑब्वियसली बात है यार यहाँ पे एयर मॉलिक्यूल्स हिल नहीं सकते, तो यार यहाँ पे एक एंटी नोड बनेगा, सॉरी नोड बनेगा, यहाँ पे एक नोड बनेगा। और यार यहाँ पे तो ये ऑसिलेट कर ही रहा है, कर ही रहा है, कर ही रहा है। इसको देखो, इस, इस विजुअलाइजेशन को देखो यहाँ पे, है ना, ये तो कर ही रहा है, कर ही रहा है। तो यार यहाँ पे तो एयर मॉलिक्यूल्स ऑसिलेट करेंगे ही, है ना। या ये हमने लाउडनेस में देखा था वैसे, है ना, यहाँ पे तो एयर मॉलिक्यूल्स ऑसिलेट करेंगे ही, मतलब whatever you can connect with, है ना। तो अब आपको पता है यार ये इससे कनेक्टेड है, तो यार ये भी आपकी वाइब्रेट करती रहेगी ना, तो ये भी आपकी वाइब्रेट करती रहेगी सेम फ्रीक्वेंसी से, सेम फ्रीक्वेंसी से वाइब्रेट करेगी। अबे कहाँ गया वो, अबे यार वो गया, है ना, वापस से आ जाओ, है ना। तो बेसिकली ये भी सेम फ्रीक्वेंसी से वाइब्रेट करेगी, इसीलिए आपकी स्टेशनरी वेव कुछ ऐसे बनेगी, इसीलिए आपकी स्टेशनरी वेव कुछ ऐसे बनेगी। फिर से बना देता हूं, एक रॉड होगी, ठीक है, वो ऐसे क्लैम्प्ड है, है ना, वो ऐसे क्लैम्प्ड है, वो फंडामेंटल मोड में ऐसे ऑसिलेट करेगी, और इस पे तुम्हारा एक वाइब्रेटिंग डिस्क है, एक वाइब्रेटिंग डिस्क है। और ऑब्वियसली बात है यार यहाँ पे एक ऑर्गन, मतलब now this is like an organ pipe, है ना, जिसमें ये ऐसे ऐसे ऑसिलेट कर रहा है, और यार ये एक फिक्स्ड है, है ना, ये, ये basically now this is fixed, fixed disc, इसमें चला के इसको ऐसे ऐसे रखा जाता है कि तुम इस, मतलब इसको एडजस्ट कर पाओ, इसकी लेंथ को चेंज वेंज कर पाओ, है ना। तो ये सारी चीजें होती हैं। अब ना, अब यार यहाँ पे तुमने क्या रखा होता है, यहाँ पे तुमने एक लाइकोपोडियम पाउडर रखा होता है, एक लो डेंसिटी पाउडर रखा होता है ना, है ना, जैसे टैल्कम पाउडर बड़ा हल्का सा होता है ना, तो ऐसे रखा हुआ होता है। अब जैसे ये वाइब्रेट करती है, जैसे ये वाइब्रेट करती है ना, तो ऑब्वियसली बात है साउंड भी डिस्टर्ब होती है, तो साउंड एक यहाँ से जाती है, रिफ्लेक्ट होकर आती है, और यहाँ पे एक स्टैंडिंग वेव बनती है, है ना, ऑब्वियसली बात है, एक यहाँ पे एक स्टैंडिंग वेव बनती है। तो स्टैंडिंग वेव बनेगी, तो स्टैंडिंग वेव का एक फंडा है कि यार ये फिक्स्ड है, तो यार यहाँ पे तो नोड होगी ही होगी, यहाँ पे तो एंटी नोड होगी ही होगी, क्योंकि यार ये वाइब्रेट कर रहा है। तो नोड और एंटी नोड, अब इसके बीच में क्या बन सकता है? एक तो ये बन सकता है इसमें, एक केस तो ये बन सकता है, एक तो ये स्टैंडिंग वेव बन सकती है, मैंने आपको बताया था ना स्टैंडिंग वेव, एक तो ये वाली स्टैंडिंग वेव बन सकती है। बट दो नोड वाली बनाओ, अगर दो नोड वाली बनाऊँगा तो यार एक नोड यहाँ पे आ जाएगी, तो यार ये ऐसे और ऐसे वाली बना सकते हो तुम, है ना, तुम्हारी मर्जी। चलो मैं तीन नोड वाली बना देता हूँ, कोई भी रैंडम बन गई है इसमें ना, और वो बजने लग गई है मस्त, है ना। तो यार यहाँ पे एक नोड है, है ना, तुम्हारी एक यहाँ पे नोड है, ठीक है, और तुम्हारी एक यहाँ पे नोड है, हाँ तीन और नोड्स बना दी, और इसमें एक स्टेशनरी वेव बन जाएगी। तुम्हें एक ये चीज समझनी है कि इसमें एक स्टेशनरी वेव बन जाएगी, ठीक है, हाँ ये स्टेशनरी वेव ऐसे बन गई, ठीक है, ऐसे बन गई। इसका मतलब यह है कि ये जो वेव बनी है यहाँ पे एंटी नोड है, node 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 anti node, हर आ, समझ गए। अब यार यहाँ पे जो एयर मॉलिक्यूल्स हैं वो ऐसे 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 ऑसिलेट करेंगे, तो यार ये सरका देंगे, इसको सरका देंगे, प्लीज अंडरस्टैंड, सरका देंगे नहीं सरका देंगे, तो अल्टीमेटली यहाँ पे होगा क्या, इसको ध्यान से देखो यार, यहाँ पे होगा क्या, ये हीप्स बन जाएँगी, जहाँ जहाँ नोड है यहाँ पे मूव नहीं कर रहा कुछ, यहाँ पे हीप्स बन जाएँगी, ठीक है, हीप्स बन जाएँगी जहाँ जहाँ एंटी नोड होगी। यहाँ पे देखो, समझ गए, मतलब ये माउंटेन बन गया, ये मतलब यहाँ पे नोड है, यहाँ पे भी नोड है, यहाँ पे एयर मॉलिक्यूल्स मूव नहीं कर रहे, यहाँ पे बहुत मूव कर रहे हैं एंटी नोड पे, तो ये हीप्स बन गई। आपको समझ में आ गया, ये हीप्स बन जाती हैं ऐसे, हीप बन गई तो मतलब तुम्हें ये पता चल गया, ये डिस्टेंस पता चल गया, है ना, हीप्स मतलब ये डिस्टेंस पता चल गया, मतलब तुम्हें लैम्डा बाई टू पता चल गया, है ना, ये एक लैम्डा तो तुम्हें लैम्डा बाई टू ऑफ द, अ, यहाँ पे जो भी स्टेशनरी वेव बनी है उसका लैम्डा पता चल गया। तो अब आपको ये समझ में आ गया कि यार ये kundt's tube experiment होता है। फंडा एक ही याद रखना, फंडा एक ही याद रखना कि ये जो, ये जो रॉड है ये हमेशा फंडामेंटल मोड में ऑसिलेट करती है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है kundt's tube experiment में। हाँ ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है यार, ये जो ऑसिलेट करती है ना, ये देखो ध्यान से, ये फंडामेंटल मोड में, ये, ये बहुत इंपॉर्टेंट लिख रहा हूं यहां पे, है ना, this is fundamental, fundamental frequency always, है ना, रॉड की फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी होती है, है ना, रॉड की फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी होती है या मिनिमम फ्रीक्वेंसी पॉसिबल ये होती है। और यार यहां पे जो, अ, यहां पे जो वेव बनती है स्टेशनरी वेव, ठीक है, है ना, यहां पे जो स्टेशनरी वेव बनती है उसका यार एंटी नोड यहां पे होगा, जस्ट इमेजिन एंटी नोड यहां पे होगा और नोड यहां पे होगा, है ना, एंटी नोड यहां पे होगा, नोड यहां पे होगा। चलो बनाते हैं, ठीक है, बनाते हैं, तो एक और नोड बना दो, फिर एक और नोड बना दो, समथिंग लाइक दिस, है ना, एक वेव, एक स्टेशनरी वेव बना ही दो, ठीक है, ये बना दिया, ठीक है, बना दिया। So what do you understand from this, यहां से आपको क्या समझ में आया, यहां से आपको यह समझ में आया कि देखिए ये हीप्स बन गई, पाउडर लाइकोपोडियम की हीप्स बन गई यहां पे, ठीक है, ये हीप्स बन गई है क्योंकि यार यहां पे एयर मॉलिक्यूल ज्यादा ज्यादा ऑसिलेट कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं, यहां पे देखिए इसको, देखिए, है ना, जहां जहां एयर मॉलिक्यूल ज्यादा ज्यादा ऑसिलेट करेंगे वो हीप्स यहां पे मूव कर देंगे पाउडर को, पाउडर को मूव कर देंगे ना, और जहां जहां मूव नहीं कर रही है, यहां पे मूव नहीं कर रहा है कुछ, यहां पे एक माउंटेन बन जाएगा, अरे एयर मॉलिक्यूल मूव ही नहीं कर रहा तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है फिर तो, है ना, समझ गए मेरी बात।
ओके, एक आटे की बोरी में अगर आप ऐसे ऐसे हाथ करने लग गए तो ऑब्वियसली बात है ना यहाँ पे हीप्स बन जाएँगी, तो आपको इन हीप्स के डिस्टेंस से कुछ मिलता है, ठीक है। तो इसको एल एच कहते हैं, है ना, डिस्टेंस बिटवीन द हीप्स, है ना। ये एक हीप है, है ना, और ये, ये एक हीप है। ये दो पीक्स को देखा आपने, है ना, या तो दो पीक्स या दो वैलीज, कुछ भी देखा तो इसको आप एल एच कह सकते हो, length between the heaps, length between the heaps, है ना। यहाँ पे मैंने इसको लिख दिया लेंथ बिटवीन द हीप्स, इसको देख लीजिए, length between the heaps, and this is the L naught is the length of the rod, L naught, L naught is the length bet-, of the rods. अब यार यहाँ पे प्लीज अंडरस्टैंड, यहाँ पे एक स्टेशनरी वेव 1 बनी है और यार यहाँ पे एक स्टेशनरी वेव 2 बनी है, स्टेशनरी वेव 2 बनी है, है ना। ये रॉड में बनी है, ध्यान से देखिए, ये रॉड में बनी है, ये गैस में बनी है, है ना, ये गैस में बनी है स्टेशनरी वेव, है ना, ये, ये गैस में बनी है। इंपॉर्टेंट क्या है, इन दोनों की फ्रीक्वेंसी बराबर होगी, जिस फ्रीक्वेंसी से ये ऑसिलेट कर रहा है उसी से ये वाइब्रेट कर रही है फ्रीक्वेंसी से, उसी से एयर भी डिस्टर्ब हुई है, तो बेसिकली इन सबकी फ्रीक्वेंसी बराबर है, है ना, इन सबकी फ्रीक्वेंसी बराबर है। ये बहुत आपने प्यार से बना लिया। अब बस, अब आपको फंडा क्या है, कॉन्सेप्ट एक ही है, कॉन्सेप्ट एक ही है, एफ ऑफ रॉड आप यही याद रखोगे, एफ ऑफ रॉड, और इससे सारे सवाल मैं इसी से सॉल्व करूँगा बेसिक तरीके से, मजा आ जाएगा आपको, ठीक है ना। लीस्ट लगेज फिलोसफी, और ये इस पाउडर का ये यार अल-, अलग से आ सकता है, सिंपल सवाल है यार, यहाँ पे थर्मोकॉल बॉल्स यूज कर सकते हो या लाइकोपोडियम पाउडर, ठीक है ना। अब मैंने जितने भी अलग वीडियो वीडियो देखे ना, इसके बहुत कम वीडियोज मिलते हैं जिन्होंने एक्चुअली में कंडक्ट किया है, क्योंकि इसका अपैरेटस बहुत महँगा आता है। तो यार यहाँ पे थर्मोकोल यूज किया, मुझे काफी अच्छा लगा। इट इज नॉट रिक्वायर्ड कि तुम लाइकोपोडियम ही यूज करो, है ना। ये बेसिकली कुंड ने, कुंड जो भाई था उसने इसके साथ कांड किया होगा लाइकोपोडियम के साथ, तुम थर्मोकोल से भी कर सकते हो, ठीक है ना। Any low density thing you can use, किसी भी हल्की चीज को तुम यूज कर सकते हो, ठीक है ना। बहुत भारी होगी तो हिलेगी नहीं ना। अब तुम रेत नहीं यूज कर सकते, शायद रेत भारी होती होगी, आई डोंट नो, बट हाँ आई होप तुम समझ गए। अब यार यहाँ पे देखो F rod is equals to F gas, मतलब इन दोनों स्टेशनरी वेव्स की फ्रीक्वेंसी बराबर है, वेवलेंथ नहीं, फ्रीक्वेंसी बराबर है, वेवलेंथ नहीं। अब यार यहाँ पे तुम्हें रॉड में यह भी पता है वेलोसिटी इन रॉड, है ना, स्टेशनरी वेव जो वेव है, वेव की वेलोसिटी इन रॉड क्या होती है, वेव की वेलोसिटी इन रॉड क्या होती है, इसको आपने लिख दिया Y by rho, Y by rho, क्योंकि यंग्स मॉडुलस वाई है, इसका यंग्स मॉडुलस वाई है, डेंसिटी रो है, तो आपने लिख दिया वाई बाय रो, ठीक है, ठीक है जी, आपने लिख दिया ये चीज। अब एक और चीज नोटिस करो, एक और चीज नोटिस करो यार, यहाँ पे जो वेलोसिटी है इसको ऐसे लिख दो वी गैस, ठीक है। ये जो waves हैं, जो कंपोनेंट waves हैं, ये देखो यहाँ से, अ, एक साउंड वेव गई, फिर यार यहाँ से वही चीज रिफ्लेक्ट होके आई, तो यार उसकी जो वेलोसिटी है, velocity of sound in air और एनी गैस इज वी गैस, ठीक है ना। ये, ये, ये वेलोसिटी भी पता चल गई, ये वेलोसिटी भी पता चल गई। आई होप आपको ये बात समझ में आ गया। इस, इसमें भी जो कंपोनेंट waves की वेलोसिटी है वो आपको पता है, इसमें भी आपको ये पता है, और इनकी वेवलेंथ भी पता है, तो अब आप फॉर्मूला निकाल सकते हो खुद से, ठीक है। अब आपको पता है V is equals to F lambda होता है, ठीक है, तो F is equals to V by lambda होता है, ठीक है। ये, ये, ये तो बेसिक है, ये तो बेसिक है, है ना। अब आपने यार यहाँ पे क्या किया, इस, इसकी जगह आपने लिखा वेलोसिटी ऑफ रॉड upon lambda of rod. इसके बाद डायरेक्ट सवाल करेंगे, is equals to velocity of gas upon lambda in gas. मतलब ये एक स्टेशनरी वेव, ये एक स्टेशनरी वेव है, ये दो दूसरी स्टेशनरी वेव है, इन दोनों की फ्रीक्वेंसी बराबर है, ये कॉन्सेप्ट है। इन दोनों की फ्रीक्वेंसी बराबर है, ये कॉन्सेप्ट है। अब आपने क्या किया, इसकी फ्रीक्वेंसी को लिखा V rod by lambda rod और इसकी फ्रीक्वेंसी को लिखा V gas by lambda gas. अब मुझे बस इतना सा बता दीजिए, मुझे बस इतना सा बता दीजिए, ले यहाँ पे साइड में आ जाते हैं, थोड़ा साइड में आ जाते हैं, ये एल नॉट क्या है, लैम्डा रॉड क्या होगा, लैम्डा रॉड जल्दी से बताइए ये क्या होगा। ये देखो ये एक क्रेस्ट है ना, मतलब ये आधी क्रेस्ट है, lambda by four, lambda by four. तो आपको पता नहीं यार ये एक लैम्डा होता है, this is one lambda, lambda एक ही होता है। आप यार यहां से यहां तक की बात कर रहे हो, आप यार यहां से यहां तक की बात कर रहे हो, तो बेसिकली ये क्या होगा, लैम्डा बाय फोर है ना, ये यहां से लेकर यहां तक lambda by four, lambda by four है ना, तुम बस यहां से यहां तक देख रहे हो, तो lambda by four, lambda by four है ना। तो आप क्या लिखोगे, लैम्डा रॉड बाय टू है ना, lambda rod by four, lambda rod by four, total lambda rod by two is equals to L naught, is equals to L naught. लिख सकते हैं जी, लिख सकते हैं। और यार यहां पे लैम्डा गैस बाय टू, ये डिस्टेंस क्या होगा, ये जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस है ना, ये डिस्टेंस क्या होगा, लैम्डा गैस बाय टू, क्योंकि ये एक पूरा लैम्डा है, तो ये लैम्डा गैस बाय टू, दो नोड्स के बीच में लैम्डा गैस बाय टू, और ये डिस्टेंस एल एच है, ये डिस्टेंस आपका एल एच के बराबर है, ठीक है, ये आपका एल एच के बराबर है, ठीक है जी। बस you are done, you are done. अब आपको करना क्या है, देखो अब आपको करना क्या है, अब आप यार यहां पे क्या डालोगे है ना, इन सबको यूज करके, इन सबको यूज करके we rod की जगह आप डाल दोगे वाई बाय रो है ना, लैम्डा रॉड की जगह आप डाल दोगे टू टाइम्स एल नॉट है ना, यार यहां पे आप क्या डाल दोगे टू टाइम्स एल नॉट जो आपको पता है, लैम्डा गैस की जगह आप क्या डाल दोगे टू टाइम्स एल एच। क्या आपको समझ में आया? Your job is done, your job is done. Velocity of gas निकाल दी तुमने, वेलोसिटी ऑफ साउंड निकाल दी तुमने। यहां पे जो भी थी, यहां पे अगर हाइड्रोजन थी, ऑक्सीजन थी, एयर थी, कार्बन डाइऑक्साइड थी, समझे मेरी बात, इस फॉर्मूले से तुमने सब कुछ निकाल दिया, इस फॉर्मूले से तुमने सब कुछ निकाल लिया। चलो इस फॉर्मूले को लिख भी देते हैं क्या आया, इस फॉर्मूले को लिख भी देते हैं क्या आया। V gas is equal to two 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 cancel हो जाएगा, V gas is equal to है ना, जल्दी से देखो under root of Y by rho है ना, under root of Y by rho, और ये क्या हो जाएगा L H upon L naught है ना, ठीक है, into L H by L naught. ये kundt's tube experiment का फॉर्मूला होता है। मतलब आप देखो एवरीथिंग is known, इस रॉड का यंग्स मॉडुलस पता था, पता था, इस रॉड का डेंसिटी पता था, पता था, है ना, ये लेंथ पता था, पता था, है ना, ये, ये हीप्स का आपने लेंथ निकाल लिया, वेरी गुड। हीप्स बनी मतलब स्टेशनरी वेव बनी, हीप्स नहीं बनी मतलब स्टेशनरी वेव नहीं बनी। अब यार तुम्हें इसीलिए विजुअलाइजेशन बहुत ज्यादा जरूरी है। यहाँ पे देखो हीप्स बनी ना, तुम्हें दिखा कि हाँ यार हीप्स बनी है, तो ये जो कॉन्सेक्यूटिव, ये जो कॉन्सेक्यूटिव पीक्स है उसको थोड़ा तुम पास में जाके एक स्केल से मेजर कर लोगे, एल एच आ जाएगा तुम्हारा।
बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है ना। अब यार ये सारी थ्योरी तुम्हें समझ में आ जाएगी, अगर तुम्हें ये वाला पार्ट समझ में आ गया तो तुम्हें सारी थ्योरी समझ में आ जाएगी। और मैं वैसा टीचर नहीं हूं जो बिल्कुल तुम्हें यार बिल्कुल ये रटवा दे कि यार ये देखो ये फॉर्मूला तुमने रट लिया, अब आगे बढ़ते हैं। नहीं, we are not going to do this, है ना, we are not going to do this. Instead हम डायरेक्टली अब सवाल करते हैं। अब हम डायरेक्टली एक सवाल करते हैं जो kundt's tube experiment का सवाल है, और मैं उसको बिल्कुल बेसिक से करूंगा, ठीक है ना, मैं इसको बिल्कुल बेसिक से करूंगा। यार यहाँ पे क्या गिवन है, वी गैस, ठीक है, आपको वी गैस गिवन है, आपको वी गैस गिवन है और आपको यंग्स मॉडुलस निकालना है, ठीक है ना, आपको यंग्स मॉडुलस निकालना है ऑफ द रॉड, आपको Young's modulus of the rod निकालना है यहाँ पे, है ना। देखो ध्यान से, आपको Young's modulus of the rod निकालना है, ये वाई है, रो है, आपको वाई निकालना है। अब कोई भी तुम्हें आराम से बोल देगा ये फॉर्मूला लगा ले बेटा, ये फॉर्मूला लगा ले और आंसर आ जाएगा। हाँ मैं बोलता हूँ लगा सकते हो तुम, बिल्कुल लगा सकते हो, बट मैं बोलता हूँ क्यों लगाना है यार, क्यों लगाना है? तुम्हें बोला है kundt's tube experiment है, तुम्हें बोला है kundt's tube experiment है, बट तुम्हें ये फिगर नहीं गिवन है, तुम्हें ये फिगर खुद बनाना पड़ेगा। कैसे बनाओगे? पहले क्लैम्प्ड रॉड बनाओगे। ये हमेशा फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी पे होगा, ध्यान रखना, है ना। ये हमेशा, हमें हमेशा kundt's tube में until unless it is given. हो सकता है कि एक कुंट्स, एक, अ, मॉडिफाइड kundt's tube का तुम्हें क्वेश्चन पूछा जाए जहां पे बोल दिया जाए नहीं यार ये फर्स्ट ओवरटोन में वाइब्रेट कर रहा है, तो ये तुमने बिल्कुल बेसिक ले लिया। बेसिक कैसे? क्योंकि तुम्हें पता है यार ये नोड है और ये फ्री एंड्स है दोनों, है ना, ये वाइब्रेटिंग है ना, फ्री, फ्री टू वाइब्रेट है, तो ये एंटी नोड है, ये एंटी नोड है, तो you know यार यहाँ पे एक स्टेशनरी वेव बनी है, इसमें भी एक स्टेशनरी वेव बनी, इस स्टेशनरी वेव को भी बना लो, है ना, कोई एक, एक ओवरटोन बना लो, ठीक है, ठीक है, ये नोड है, ठीक है, ये बना दी तुम, तुमने। यहाँ पे एंटी नोड है, इसलिए, इसलिए तुमने, क्योंकि ये मूव कर रहा है ना, ये एंटी नोड है, ये नोड है, ये फिक्स्ड है, ये वाला वाइब्रेट करने वाला पार्ट है, ठीक है। तो I hope आपको ये बात समझ में आ गई। यहाँ पे आपने एक स्टेशनरी वेव बना दी, यहाँ पे आपने एक स्टेशनरी वेव बना दी। आपको गिवन है कि length of the rod is 1 metre, this is given as 8 centimetre. Be very careful, हम इसको एसआई में सॉल्व करेंगे, है ना, एसआई में सॉल्व करेंगे। 8 centimetre, we don't like it, we don't like it. इस 8 सेंटीमीटर को अपन लिख देंगे eight by hundred, eight by hundred या फोर बाई फिफ्टी या टू बाई ट्वेंटी फाइव। इसको हम टू बाई ट्वेंटी फाइव लिख देते हैं, ठीक है, इसको हम टू बाई ट्वेंटी फाइव लिख देते हैं। ये हमारे लिए टू बाई ट्वेंटी फाइव है, टू बाई ट्वेंटी फाइव मीटर, ठीक है। ये आपका एल नॉट है, ये आपका एल एच है, ये आपका एल नॉट है, ये आपका एल एच है, ठीक है। आपको ये बात समझ में आ गई है, आपको ये बात समझ में आ गई है। अब यार इसमें समझना ये है कि यार ये जो डिस्टेंस होता है, ये जो डिस्टेंस होता है एल एच, ये क्या होता है, लैम्डा गैस बाई टू, क्योंकि लैम्डा बाई टू है ना, तो ये लैम्डा गैस बाई टू है, ये लैम्डा गैस बाई टू है, ठीक है। तो यार यहां से तुमने फटाक से एक चीज निकाल ली यार, तुमने निकाल लिया lambda gas is equals to इसका डबल, इसको डायरेक्टली लिख दो, ठीक है। समझे मेरी बात, ये तुमने कैसे लिखा, lambda gas is equals to, चलो कोई नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लैम्डा गैस तुमने क्या लिखा, लैम्डा गैस बाई टू, है ना, lambda gas by two is equals to two by twenty five, ठीक है, चलो बढ़िया। तो यार यहां से तुमने निकाल लिया लैम्डा गैस is equals to four by twenty five metre, है ना। अब यार ये हमारे पास आ गया, गोले में डाल दो, इंपॉर्टेंट है क्योंकि कॉन्सेप्ट क्या है, कॉन्सेप्ट एक ही, अभी भी कॉन्सेप्ट एक ही है, दैट इज एफ रॉड, दोनों की फ्रीक्वेंसी, इसकी फ्रीक्वेंसी और इस फ्री, इसकी फ्रीक्वेंसी, इन दोनों स्टेशनरी वेव्स की फ्रीक्वेंसी बराबर है। F rod is equal to F gas, concept यही है, कॉन्सेप्ट यही है, है ना, कॉन्सेप्ट अपन यही लगाएँगे। ये क्या होता है, V rod by lambda rod, ये क्या होता है, V gas by lambda gas. Lambda gas आपके पास पता है, वी गैस भी आपको पता है, ये भी पता है, ये भी पता है, तो मतलब ये पता है, ये पता है, और ये लैम्डा, लैम्डा रॉड क्या होगा, यहीं से देखिए, यहीं से देखिए लैम्डा है ना, ये, ये क्या है, this is lambda rod by four, lambda rod by four which is one metre. तो यार आपने यार यहां से ये भी लिख दिया, यहां से आपने साइड बाय साइड यार ये भी लिख दिया lambda rod by four, lambda rod by four या लैम्डा रॉड बाय टू, इन दोनों को ऐड करेंगे, that is equal to one metre, ठीक है। तो यार यहां से तुम्हें यह समझ में आया कि lambda rod is equals to two metre, ये भी मिल गया, वेरी गुड, ये भी मिल गया। और वी रॉड का फॉर्मूला क्या होता है, वी रॉड का फॉर्मूला होता है under root Y by rho. Rho तुम्हें गिवन है यहां पे, rho is equals to seventy five hundred K G per metre cube. सबको पता है ना वाटर का क्या होता है, वन ग्राम पर सीसी, और एसआई में हजार होता है, तो इसका सेवन पॉइंट फाइव है तो इसका सेवेंटी फाइव हंड्रेड होगा। उसी मतलब फालतू में कैलकुलेशन ऐसे मत, मतलब ऐसे याद रख लिया करो, ठीक है ना। इज दिस क्लियर? ठीक है, ओके। तो आपने, आप, आपको ये भी पता है, अब now you know everything, now you know everything. अब बस, अब इसमें now final, final calculation, final calculation, final, final अब हम आंसर निकालेंगे यहाँ पे, फाइनल अब हम आंसर निकालेंगे यहाँ पे, जल्दी से देखिए, है ना। वी रॉड क्या है, वी रॉड हो जाएगा under root of Y by rho, ठीक है, Y by seventy five hundred, Y by rho. Lambda rod क्या है, टू, ये क्या है, वी गैस क्या है, चार सौ, है ना, ऐसा यूनिट में ही कर रहे हैं, हाँ वेरी गुड, चार सौ, बिल्कुल कॉन्सेप्ट से कर रहे हैं, रटेंगे नहीं अपन कुछ भी। लैम्डा गैस क्या है, यहाँ पे दिख रहा है lambda gas, lambda gas by two is eight centimetre या टू बाई ट्वेंटी फाइव, तो लैम्डा गैस कितना है, फोर बाई ट्वेंटी फाइव, तो इसको लिखा फोर बाई ट्वेंटी फाइव। तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका वाई का वैल्यू आ जाएगा, इसको निकाल लेना प्लीज, ठीक है। इसको मैंने सॉल्व करके दिखाया है यहाँ पे, देख लेना इसको, है ना। ये one point eight seven five into ये आ जाएगा one point eight seven five into ten की पावर इलेवन, एस आई में आ जाएगा ये, ठीक है, बी ऑप्शन। ओके, आगे बढ़ते हैं। हाँ, now comes the main thing. अब अगर मैंने, अ, याद है मैंने एक स्टेटमेंट बोला था, I had, uh, told you a statement in the very beginning of the class, very beginning of the class मैंने तुम्हें एक स्टेटमेंट बोला था बच्चों कि this is use to calculate and compare. Compare कब होता है, जब आप एक और एक और kundt's tube ऐड कर देते हो आगे, मतलब एक और एक ट्यूब लगाई फिर दूसरी ट्यूब लगाई, तो इसमें होता क्या है, पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा इसमें होता क्या है। So look at this now, जब भी तुम्हें कंपैरिजन दिया जाए, है ना, अब देखो यार यहां पे क्या लिखा है, ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, please understand this is an advanced illustration of Kundt's tube, but nothing is difficult here, nothing is absolutely difficult. बस यही है, इसमें भी तुम्हें यही, यही याद रखना है, ये इसको बजाया तो इसने इसको बजाया, फिर इसने इसको बजाया, और अल्टीमेटली सब में स्टेशनरी वेव बनी, सब में स्टेशनरी वेव बनी, ये फंडामेंटल पे रेजोनेट करी, इसमें स्टेशनरी वेव बनी, इसमें स्टेशनरी वेव बनी, और बनती हुई तुम्हें दिख जाएगी, है ना, बनती हुई तुम्हें दिख जाएगी। जैसे यार यहां पे दिखाया था ना, बन, बन गई, दोनों में तुम्हें बनती हुई नजर आ रही है। एक में तुमने हाइड्रोजन डाल रखा है या कार्बन डाइऑक्साइड डाल रखा है, और एक में एयर डाल रखा है, ठीक है। तो एक में एयर डाल रखा है, एक में कार्बन डाइऑक्साइड डाल रखा है, एयर में लूप लेंथ, ओके। तो यार ये तुम्हें एयर दे रखा है, सो बेसिकली यार यहां पे तुम्हारा एयर है, यहां पे तुम्हारा CO2 है, ठीक है, ये एयर है, ये CO2 है। तो पहले तो तुम्हें समझाना पड़ेगा कि ये kundt's tube experiment है क्या, kundt's tube experiment है क्या। तो पहले तो तुम ये समझो कि यार यहां पे मेरे बच्चे ये सुनना, ये एक ओपन ऑर्गन पाइप है, ये एक क्लोज्ड ऑर्गन पाइप है। इसमें होता क्या है, प्लीज अंडरस्टैंड दिस, है ना। इसमें होता यह है कि तुमने हथौड़े से, है ना, हथौड़ा लाते हैं यहाँ पे, तुमने हथौड़े से इसको मारा, तुमने हथौड़े से इसको मारा, तो ये फंडामेंटल मोड में, प्लीज अंडरस्टैंड दिस, ये फंडामेंटल मोड में, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी में रेजोनेट करने लग गई, है ना, ये रॉड, यहां पे एक स्टेशनरी वेव बनी रॉड की, है ना, फिर यहां पे एक स्टेशनरी वेव बनी एयर की, सेम फ्रीक्वेंसी की, क्योंकि यार ये, ये वाइब्रेट करने लग गई किसी फ्रीक्वेंसी से, तो यार ये भी वाइब्रेट करने लग गई उसी फ्रीक्वेंसी से, और ऑब्वियसली एयर भी वाइब्रेट करने लग गई उस फ्रीक्वेंसी से, और फिर उस एयर ने इस मूवेबल पिस्टन को, ये, ये एक मूवेबल डिस्क है, ये भी एक मूवेबल ग्रीन कलर की डिस्क, ये बनाएंगे नहीं ग्रीन कलर की, बता रहा हूं तुम्हें, ये एक मूवेबल डिस्क है। अब यार ऑब्वियसली अगर ये फिक्स्ड होती तो यार यहां तक वाइब्रेशन जाता ही नहीं, तो यार यहां का वाइब्रेशन यहां गया, फिर यार इसने वाइ-, उतन, उ-, उसी फ्रीक्वेंसी से वाइब्रेशन इसको वाइब्रेट किया, फिर यार ये भी, ये डंबल की तरह ये भी वाइब्रेट करने लग गया, तो सबको सेम फ्रीक्वेंसी मिल गई, कॉन्सेप्ट सेम रहा, कॉन्सेप्ट सेम रहा। देखो कॉन्सेप्ट क्या रहेगा, प्लीज पहले इसको देख लो बड़ा ही सिंपल तरीके से। इसीलिए कॉन्सेप्ट वाला, कॉन्सेप्ट इज किंग बच्चों, concept is king, concept is king. यहां पे मैंने क्या बोला, frequency of the rod is equal to frequency of air is equals to frequency, मतलब frequency of the soft, uh, stationary wave in air is equals to frequency of the stationary wave in CO2। ठीक है, frequency of the stationary wave in CO2। ये तीन स्टेशनरी वेव बन गई, तीन स्टेशनरी वेव बन गई of the same frequency, of the same frequency. यही सेम फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होती है। बस हमेशा ध्यान रखना kundt's tube में ये भाई तुम्हारा हमेशा ये वाला है सबसे छोटी, uh, fundamental frequency until unless it is given, कभी गिवन नहीं होगा। तो मैं तुम्हें पहले बता रहा हूं, ये फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी में ऑसिलेट करने लग गया। फिर एयर में एक स्टेशनरी वेव बनी, इसमें भी एक स्टेशनरी वेव बनी, सबकी फ्रीक्वेंसी बराबर है। अगर आपको ये पता है, ये क्वेश्चन आप फोड़ दोगे, इस क्वेश्चन में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। सबसे आसान सवाल होगा आपके लिए, सबसे आसान सवाल होगा ये आपके लिए, सबसे आसान सवाल होगा ये आपके लिए। ये कॉन्सेप्ट याद रहेगा सबको, ये कॉन्सेप्ट याद रहेगा सबको। और आपको ये भी बता दूं वी रॉड क्या होता है, वी रॉड होता है under root of Y by rho, है ना, वाई बाय रो। क्या आपको यार यहाँ पे सब कुछ गिवन है क्या यहाँ पे? अरे यार कुछ भी नहीं है, यहाँ पे आपको ये निकालना है, वी रॉड निकालना है, है ना, speed of sound in brass, speed and, and in CO two. Basically आपको अल्टीमेटली इस प्रॉब्लम में आपको क्या निकालना है मैं बताता हूँ। वी रॉड निकालना है आपको और वी सी ओ टू निकालना है, ठीक है। आपको ये दोनों चीजें निकालनी है। इज दिस क्लियर बच्चों? इज दिस क्लियर बच्चों? जल्दी बताओ बच्चों, इज दिस क्लियर? आपको ये दोनों चीजें निकालनी है। अब पहले कॉन्सेप्ट लिख देते हैं, before even solving the question पहले कॉन्सेप्ट लिख देते हैं, ठीक है। वी एफ क्या होता है? एफ वी बाय लैम्डा होता है, तो चलो इसको लिखते हैं V rod by V rod by lambda rod is equals to V air by lambda air, है ना। इस समझ गए मेरी बात? फिर is equals to V C O two by lambda C O two. I hope सबको समझ में आ रहा है, किसी को डाउट तो नहीं है ना? इस किसी को डाउट तो नहीं है? हाँ, we are going to continue. अभी Junoon-e-JEE करने वाले हैं बच्चों, इसके बाद, इसके बाद we are only going to focus on Junoon-e-JEE, ठीक है ना। ओके, क्लियर है। अब आपको निकालना क्या क्या है बच्चों? आपको निकालना ये है, आपको निकालना है काले वाले निकालने हैं आपको, है ना, आपको ये काले वाले निकालने हैं। लिख देता हूं, काले से लिख देता हूं, बाकी सारी चीजें आपको समहाउ गिवन है, डायरेक्टली इनडायरेक्टली गिवन होंगी, देखते हैं इसमें क्या गिवन है, जल्दी से बताओ। लूप लेंथ, अरे यार ये सीजीएस में नहीं करना आपको, अपन को एसआई में ही करना है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखा है, लूप इन एयर इज इतना, ठीक है, लूप इन एयर इज इतना, मतलब ये लूप देखो, ये लूप है, ये एक लूप है ना स्टेशनरी वेव का, ये एक लूप है, दिस इज वन लूप। या हीप का डिस्टेंस या लूप का distance is the same thing. ये क्या दे रखा है, ये दे रखा है आपको 10.3 सेंटीमीटर, और ये क्या है, lambda, you all know this, this length is lambda by 2 of air, ठीक है। और इसमें भी आपको ये दे रखा है, इसमें लूप लेंथ दे रखी है, इसमें भी आपको लूप लेंथ दे रखी है, which is what, which is again lambda C O two by two, है ना। लिख नहीं पा रहे हैं उसको अच्छे से, ठीक है, बट आप समझ गए हो, आप समझ गए हो, ठीक है ना। लिख देते हैं, ट्राई करते हैं, लैम्डा बाय 2, ठीक है, लिख दिया है मैंने, है ना, तुम्हारे notes में तुम्हें दिख जाएगा। This is lambda by 2 air, lambda by 2, uh, lambda air by 2, lambda C O two by 2। तो ये दोनों चीजें आपको गिवन है समहाउ, है ना, ये आपको गिवन है समहाउ 8 सेंटीमीटर। तो यार अब आपको क्या नहीं पता यार, इसको देख के, इसको देख के डायरेक्टली करो ना, इसका डबल, इसका डबल आपका लैम्डा एयर होगा, ठीक है। लैम्डा एयर क्या होगा जल्दी से बताओ, 20.6, 20.6 बाय 100 सेंटीमीटर है तो सेंटी को नीचे ले लिया मैंने, ठीक है। और लैम्डा एयर क्या है, lambda CO two, lambda CO two क्या है, लैम्डा सीओ टू क्या है, ठीक है, लैम्डा, अरे भाई साहब, हाँ, lambda CO two is what 8 नहीं 16, 16 सेंटीमीटर, 16 बाय 100। आपके पास ये है, आपके पास ये है, you have this, you have this also, you have this also, and you also have this. अब तो आप कर ही लोगे ना यार। ये क्या गिवन है? ये है 1 मीटर। ओ माय गॉड यार, नमो सर, ये तो क्या है यार, ये तो कुछ भी नहीं है। ये क्या है? ये 1 मीटर है। इसमें ये क्या है? लैम्डा रॉड बाय 4, लैम्डा रॉड बाय 4। तो यार यहां से आपको दिख रहा है lambda rod is equals to 2 metres, is equals to 2 metres, ठीक है। अब देखिए इसको लिखो साथ साथ, है ना, इसको लिखो। अब तुम दो-, तुम मुझे बताओ क्या तुम ये निकाल सकते हो या नहीं, है ना। Lambda rod is equals to, is equals to V C O two, है ना। अब ये बाकी सारी चीजें तुम्हें गिवन है somehow, some way और the other, some way और the other, everything else is given to you. Velocity of sound in air ये गिवन है तुम्हें ना, this is nothing but V air 350, ठीक है ना। इसको लिखो 350। लैम्डा एयर क्या है? 20.6 अपॉन 100, ठीक है जी, 20 है ना अपॉन 100। ये क्या है? वी रॉड क्या है अपॉन लैम्डा रॉड क्या है? 2, 2। वी सी ओ टू क्या है? 16 बाय 100, 16 बाय 100। भाई जब तुम इसको सॉल्व करोगे तो तुम्हें वी रॉड मिल जाएगा, जब तुम इसको सॉल्व करोगे तो तुम्हें वी सी ओ टू मिल जाएगा। इसको सॉल्व करोगे, इस इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो ये मिल जाएगा, इसको सॉल्व करोगे तो ये मिल जाएगा। Concept is king, concept is king. I hope आपको ये चीज समझ में आई, कितनी प्यारी चीज थी, कितनी प्यारी चीज थी, ठीक है ना। अब जल्दी से देख लेते हैं यार, ये ज्यादा आ रहा है ना, ये दिख रहा है ज्यादा आता हुआ, है ना, ये ज्यादा आता हुआ दिख रहा है, तो आप देख सकते हो V rod will be definitely higher. Speed of sound in brass निकाल लेते हैं, है ना, तो वो आपका आ जाएगा कितना, देख लो, ब्रास आ जाएगा 3400, है ना, ये आ जाएगा आपका 3400, इस इक्वेशन से ये आ जाएगा 3400, और वी सी ओ टू आ जाएगा आपका, आ, देख लो 350 से ज़्यादा आ रहा है क्या? नहीं, 350 से ज़्यादा नहीं आ रहा, 350 से थोड़ा सा कम है, 350 से थोड़ा सा कम है, आई थिंक 270, हाँ ये आ जाएगा 271.8, है ना। इसको सॉल्व कर लेना, थोड़ा कॉमन सेंस से भी कर लेना, ठीक है। 271.8। इज दिस क्लियर एवरीवन? बिल्कुल मजेदार था, बिल्कुल मजेदार था। और कॉन्सेप्ट इज ऑलवेज किंग, हमेशा ध्यान रखो। इसीलिए मैंने आपको बोला कि आप kundt's tube में भी फॉर्मूला क्यों रट रहे हो, आप बस इतना ये पिक्चर याद कर लेना, हमेशा ये फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी में ऑसिलेट करेगी, ये, ये वाइब्रेटिंग डिस्क भी उत-, उसी फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेट करेगी, वो एयर को भी वही फ्रीक्वेंसी दे देगी, it will pass on the same, same, same frequency, ठीक है। तो इसीलिए जब ऐसे एडवांस्ड इलस्ट्रेशन आपके सामने आते हैं तो वो ढेर हो जाते हैं if your concept is good. Is this clear everyone? अच्छा लगा तो जल्दी से लाइक कर दीजिए, इस, अ, लेक्चर को शेयर कर देना। I think this is the one of the best content for kundt's tube experiment. अगर किसी को बिल्कुल बेसिक से पढ़ना है, लीस्ट लगेज में पढ़ना है, I think you can not find something like this. और अभी एंड करेक्शन में तो तुम्हें लिटरली फील आ जाएगी कि यार सर ये क्या बता दिया आपने। अब देखो लास्ट क्लास में, अंडरस्टैंड, लास्ट क्लास में if I talk about lecture 10, ठीक है, लेक्चर 10 जहां पे हमने पढ़े थे ऑर्गन पाइप्स, ठीक है, ऑर्गन पाइप्स पढ़े थे, तो वहाँ पे अपन ने, वहाँ पे हमने क्या बोला था, वहाँ पे हमने सिंपल सी एक चीज बोली थी, एक रिकैप करा रहा हूँ, एक सिंपल सी चीज बोली थी कि जो भी आपका ऑर्गन पाइप है, जो भी आपका ऑर्गन पाइप है, it can be an open organ pipe, है ना, और it can be a closed organ pipe, है ना, और it can be a closed organ pipe, याद है? इसमें स्टेशनरी वेव बनाने का फंडा, फिट करने का फंडा मैंने आपको बताया था। इसमें फिट करने का फंडा आपको मैंने बताया था। मैंने बोला स्टेशनरी वेव कैसी दिखती है, स्टेशनरी वेव कुछ ऐसी, एक बना दो, एक वेव है ना, एक वेव बना दो यहीं पर, टंग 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 टंग, ये यहीं पर यहीं पर होती जा रही है ना, ठीक है, है ना। तो यार ये आपने स्टेशनरी वेव बना दी, ये एक नोड है, ये एक नोड है ना, तो एक पिक्चर बना दी है, ये सारी एक नोड्स है, ये सारे पॉइंट्स नोड्स है, है ना। तो लिख दो एन ए एन ए ना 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 रे ना रे, ठीक है। देखो ध्यान से, node anti node, node anti node, node anti node. अब आपको पता है ये एक स्टेशनरी वेव की पिक्चर है। अब मैंने क्या बोला था, इसमें स्टेशनरी वेव बनानी है, ये एक ओपन एंड है, तो यार ओपन एंड एंटी नोड होता था, ओपन नोड एंटी नोड होता था, है ना। ये एंटी नोड है, ये नोड है, है ना, समझे मेरी बात। अब इसमें जो सबसे छोटी छोटी वेव मैं फिट कर सकता हूं, मेरी बात ध्यान से सुनते रहना तुम लोग, जो सबसे छोटी वेव मैं फिट कर सकता हूं वो कौन सी वेव होती है, वो कौन सी वेव होगी? दो एंटीनोड्स के बीच में एक नोड का होना तय है, है ना, है ना, दो एंटीनोड्स के बीच में एक नोड का होना तय है, हंड्रेड परसेंट तय है, है ना। तो इसमें सबसे छोटी वेव जो मैं डाल सकता हूं, इसमें जो सबसे छोटी वेव मैं डाल सकता हूं वो ये है, ठीक है, ये वाली सबसे छोटी स्टैंडिंग वेव मैं डाल सकता हूं। नमो सर बिल्कुल सही बात बोली आपने। बट अब मैं तुम्हें एक नई चीज सिखा रहा हूं। मैंने उसमें, मैंने उन सब में माना था कि रेडियस बहुत छोटा है, ऑर्गन पाइप्स का रेडियस ज्यादा बड़ा नहीं है। रेडियस जैसे जैसे बढ़ता है, रेडियस जैसे जैसे बढ़ता है, वेव थोड़ी सी बाहर भी निकलती है, ठीक है ना। यहां पे एंटीनोड नहीं बनता, एक्चुअली उसका एंटीनोड यहां पे बनता है, थोड़ा सा इसके पैर बाहर निकलते हैं चादर से, पैर बाहर निकलते हैं चादर से, ठीक है ना, ठीक है। इसको ई कहते हैं, इसको एंड करेक्शन कहते हैं। यहां से देखो अब यार इसमें ये एक वेव बनाओगे, सबसे छोटी वेव कौन सी होगी, नोड से एंटी नोड ये बना दी, है ना। तो ये थोड़े से पैर बाहर निकलेंगे इसके ना, थोड़े थोड़े से पैर बाहर निकलेंगे चादर से, इसको एंड करेक्शन कहते हैं, इसको एंड करेक्शन कहते हैं, प्लीज अंडरस्टैंड दिस, इसको एंड करेक्शन कहते हैं। And this is what, this is three by five times the radius. अगर रेडियस बहुत छोटा होगा तो ये एंड करेक्शन नेग्लिजिबल होगा, बट अगर रेडियस बड़ा होगा, ऑर्गन पाइप का रेडियस अच्छा खासा है, है ना, this is this a very big organ pipe, अच्छा खासा रेडियस का, तो उतना ज्यादा उसके पैर बाहर निकले होंगे, है ना, चादर से पैर बाहर निकल, निकलेंगे। मतलब यार यहाँ पे नोड है और एंटी नोड यहाँ पे बन रहा है, ठीक है, एंटी नोड यहाँ पे बन रहा है, इसका मतलब ये लेंथ तुम्हारा लैम्डा बाय फोर होगा इस केस में, ठीक है, समझे मेरी बात। End correction, end correction is always sixty percent, इसको मैं ऐसे याद रखता हूं, सिक्सटी परसेंट ऑफ रेडियस, ठीक है, ये बस ऐसे याद रख सकते हो, it is sixty percent of radius, point six R होता है, ठीक है, पॉइंट सिक्स आर होता है, जो भी आपका इसका रेडियस है ये इसका सिक्सटी परसेंट होगा, पॉइंट सिक्स आर टाइम्स इसके पैर बाहर निकले हुए होंगे। बस इतना सा, इसको ऐसे याद रखो, इसको ऐसे याद रखो। अब सर ये तो ठीक है, but can you explain why, why ऐसे पैर बाहर क्यों लग, निकल रहे हैं, है ना। तो देखो एंड करेक्शन और कैसे पता चलेगा कि प्रॉब्लम में एंड करेक्शन यूज करना है नहीं करना है। देखो अगर तुम्हें दे रखा है कि रेडियस, रेडियस अगर नहीं गिवन है तो तुम्हें एंड करेक्शन मत, अ, यूज करना, या हिंट नहीं गिवन है तो तुम्हें एंड करेक्शन मत यूज करना। बट अगर तुम्हें दे रखा है कि एंड करेक्शन निकालो तो मतलब तुम्हें एंड करेक्शन को <laughs> करना है, ठीक है, यूज करना ही करना है। और अगर किसी क्वेश्चन में तुमसे रेडियस पूछा जाए तो एंड करेक्शन रेडियस ये रिलेटेड चीजें होती हैं। अगर कहीं जिक्र ही नहीं हो रहा है रेडियस का या एंड करेक्शन का, है ना, या बिल्कुल हिंट भी नहीं मिल रही है, तो then in that case you that question is not of end correction, वो एंड करेक्शन का क्वेश्चन नहीं है फिर इन दैट केस। चलो अब हम थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, इसको और समझते हैं। तो इसमें होता क्या है, देखो मैंने आपको एक चीज बताई थी कि वाई डज, वाई डज एक ओपन ऑर्गन पाइप, चलो एक ओपन ऑर्गन पाइप लेते हैं, ठीक है, एक ओपन ऑर्गन, इसकी मैं थ्योरी समझाता हूं। एक ओपन ऑर्गन पाइप में स्टेशनरी वेव बनती है तो बनती कैसे है, याद करो, बनती है तो बनती कैसे है। ऑब्वियस ही बात है यार, ये एक, ये एक डेंसर मीडियम है और यार ये एक रेयरर मीडियम है। हमने एक मोटी स्ट्रिंग में और फिर यहाँ पे एक पतली स्ट्रिंग अगर हम डालते थे, याद करो, तो हम इसको बोलते थे यार ये एक फ्री एंड है, हम बोलते थे यार ये एक फ्री एंड की तरह है, बोलते थे ना। तो और हम एक और चीज बोलते थे कि यार यहां से नमो सर अगर एक इंसिडेंट वेव आई या पल्स आई तो उसमें एक पार्ट तो रिफ्लेक्ट हो जाएगा, एक पार्ट तो वापस से रिफ्लेक्ट हो जाएगा और एक पार्ट ट्रांसमिट हो जाएगा, ठीक है, एक पार्ट ट्रांसमिट हो जाएगा, करेक्ट है ना। तो बेसिकली जो इंसिडेंट और रिफ्लेक्टेड वेव, इंसिडेंट और रिफ्लेक्टेड वेव जब मिलेंगी तो एक स्टेशनरी वेव बनेगी, है ना, एक स्टेशनरी वेव बनेगी। तो स्टेशनरी वेव तब, तभी बनती है जो जब दो वेव्स ऑपोजिट मिलती हैं, सेम फ्रीक्वेंसी की जब दो वेव्स ऐसे ऑपोजिट मिलती हैं तो एक स्टेशनरी वेव बनती है। अब इंपॉर्टेंट यह है समझना कि यार यहां पे प्लीज अंडरस्टैंड दिस, यहां पे आपका रिफ्लेक्शन एक्चुअली यहां से कहीं होता है, आपका रिफ्लेक्शन यहां से कहीं होता है, प्लीज अंडरस्टैंड दिस। आपकी वेव जो आई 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 है यहां पे वो रियलाइज करती है कि यार डेंस, अ, मतलब एकदम से रियलाइज नहीं करती है, यहां पे रिफ्लेक्शन होता है, ठीक है, यहां पे आपका रिफ्लेक्शन होता है, एक एंड करेक्शन के बाद ही रिफ्लेक्शन होता है, ठीक है, एक एंड करेक्शन के बाद ही रिफ्लेक्शन होता है। अगर रेडियस बहुत छोटा है तो ऑब्वियसली बात है, अगर रेडियस बहुत छोटा है तो एकदम से वो रियलाइज करेगा ओ फ्री हो गए, तो वो जल्दी रियलाइज करेगा। समझे मेरी बात? एयर मॉलिक्यूल्स जल्दी रियलाइज करेंगे कि हम फ्री हो गए, अगर बहुत छोटा रेडियस है तो, है ना, बहुत जल्दी रियलाइज करेंगे कि फ्री हो गए। बट अगर रेडियस बड़ा है तो उसको थोड़ा टाइम लगेगा समझने में कि हाँ यार अभी रिफ्लेक्ट होने का टाइम आ गया यार अपना, है ना, ठीक है। तो इसमें क्या है, इसमें जो आपके ऑसिलेशन होते हैं ना, देखो एयर मॉलिक्यूल्स जो यहाँ पे है ना, एक स्टेशनरी वेव में ऐसे ऐसे एस एच एम करते हैं, ठीक है, ऐसे ऐसे एस एच एम करते हैं। आफ्टर अ पॉइंट, एक पॉइंट के बाद, है ना, ठीक है, अब एक स्टेशनरी वेव में थोड़े थोड़े टाइम के बाद, मतलब थोड़े डिस्टेंस के बाद, एंड करेक्शन के बाद दे रियलाइज ओ माय गॉड, हाँ अब हम थोड़ा फैल पा रहे हैं, अब हम थोड़ा ज्यादा फैल पा रहे हैं, ज्यादा फैल पा रहे हैं, now that is the real thing, अब हम थोड़ा ज्यादा फैल पा रहे हैं, मतलब अब वो रियलाइज करेगा वो रेयरर मीडियम आ गया, अब ये रिफ्लेक्ट होगा, ठीक है ना। मतलब वैसे obviously it, it is not a human, but हाँ ऐसा होता है, ठीक है, ऐसा होता है। तो यार आई होप आपको ये बात समझ में आ रही है। तो यार एंटीनोड यहाँ पे बनेगी, एंटीनोड यहाँ पे बनेगी क्योंकि वेव का रिफ्लेक्शन थोड़े डिस्टेंस के बाद हो रहा है, ठीक है। तो यार यहाँ पे तुम्हें पता है कि, अ, अगर एक वेव ऐसे आ रही थी तो ऐसे ही वापस जाएगी तो एक एंटीनोड बनेगी ना, वे एम्पलीट्यूड से एम्पलीट्यूड बेसिकली एक क्रेस्ट से क्रेस्ट मिलेगा, ट्रफ से ट्रफ मिलेगा। तो यार यहाँ पे एक कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा। देखो यार यहाँ पे एक कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा, तो यार यहाँ पे एक एंटीनोड बनेगी, और एंटीनोड कहाँ बन रही है, यहाँ पे एक, अ, एंड करेक्शन वाले डिस्टेंस पे, जो 60% ऑफ द रेडियस होता है, है ना, जो 60% ऑफ द रेडियस होता है। बस इतना सा ध्यान रखना, मोटे पाइपों के लिए पैर बाहर निकलते हैं waves के, पैर बाहर निकलते हैं waves के। इज दिस क्लियर? क्या ये बात सबको क्लियर है? ओके, इज दिस क्लियर? इसमें कोई डाउट, कोई शक? सब मस्त, ठीक है, ओके, हाँ, वेरी नाइस, है ना। तो यार इसको थोड़ी देर के बाद रियलाइज होता है, है ना, थोड़ी देर के बाद रियलाइज होता है कि कैसे है, है ना, ठीक है। इज दिस क्लियर? ये देखो एस एच एम यहां यहां हो रहे थे, यहां यहां हो रहे थे। अब यार ये बेसिकली अब यार यहां पे फैल पा रहा है, यहां पे फैल पा रहा है ड्यू टू स्कैटरिंग। यहां पे स्कैटरिंग थोड़ी देर बाद हुई, ठीक है, मतलब समझ गए ना तुम लोग, इट्स वेरी सिंपल। तो wave reflection takes place after the end correction वाला डिस्टेंस, ठीक है ना, आफ्टर द एंड करेक्शन वाला डिस्टेंस, ठीक है। एक मिनट रुको बच्चों, ठीक है, ओके, क्लियर है, क्लियर है बच्चों, ये सब सही है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। तो ये लेस डेंस रेयरर ये आपको समझ में आ रहा है, very good very good very good, है ना। तो वेव रिफ्लेक्शन टेक्स प्लेस कहां पे, जहां पे कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होता है, है ना। तो आपको समझ में आ रहा है कि यार रिफ्लेक्शन यहां पे हो रहा है, है ना। तो बेसिकली इस पॉइंट पे हो रहा है जहां पे एंड करेक्शन के बाद वेव रिफ्लेक्ट हो रही है, ठीक है ना, है ना, from a denser to rarer ऐसे रिफ्लेक्ट कर रही है। तो यार यहाँ पे कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो रहा है, मतलब वेव का जो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस है, अब यार ऑब्वियसली पता है यार ये, ये एंटीनोड, एंटीनोड यहाँ पे बनाओगे तुम, यहाँ पे नहीं बनाओगे तुम, एंटीनोड यहाँ पे बनाओगे, ठीक है। तो ये जो तुम्हारी स्टेशनरी वेव थी उसका एंटीनोड तुम वहां पे बनाओगे, ठीक है। मतलब पैर थोड़े बाहर निकले हुए हैं, पैर थोड़े बाहर निकले हुए हैं, इसकी फीलिंग समझ लो, दैट्स इट, इसकी फीलिंग समझ लो, दैट्स इट। और सारे फॉर्मूले चेंज हो जाते हैं, सारे फॉर्मूले चेंज हो जाते हैं इसमें, सारे फॉर्मूले चेंज हो जाते हैं इसमें, ठीक है। अब ये देखो, ये यहाँ पे ये ओपन एंड है, ये भी ओपन एंड है, ठीक है। यहाँ से वेव थोड़ी सी निकली हुई है, यहाँ से भी थोड़ी थोड़ी निकली हुई है, ठीक है। एवरीवन इज क्लियर? यहाँ से भी निकली हुई है, यहाँ से भी निकली हुई है। यार ये एंड करेक्शन यार यहाँ पे ई वन ई वन है, यहाँ पे end correction E two E two है, ठीक है, ई टू ई टू है। इज दिस क्लियर? आपको समझ में आ रहा है? यहाँ ये ओपन एंड है ना, ई टू ई टू है। अब अगर मैंने आपको ये दे दिया कि R one is greater than R two, ठीक है, अगर मैंने आपको ये दे दिया कि R one is greater than R two, तो ऑब्वियसली बात है 60% ऑफ आर वन, तो ऑब्वियसली बात है इसका एंड करेक्शन भी ज्यादा होगा, इसका एंड करेक्शन भी ज्यादा होगा, क्योंकि व्हाट इज दिस, ए क्या किया मैंने, हाँ point six of the radius है ना, तो ये होता है। तो ये डायरेक्टली, अ, मतलब डायरेक्टली रिलेटेड है ना, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो आपको ये समझ में आ गया कि अगर यार इसका रेडियस, इसका रेडियस ज्यादा है इससे, तो ऑब्वियसली बात है इसका एंड करेक्शन भी ज्यादा होगा। ज्यादा रेडियस ज्यादा पैर बाहर निकलेंगे, ज्यादा पैर बाहर निकलेंगे वेव के, ठीक है ना, ज्यादा पैर बाहर निकलेंगे वेव के। और अगर फिक्स्ड एंड है तो वहां पे तो फिक्स्ड एंड है, वहां पे तो नोड बननी बननी है, वहां पे तो दरवाजा है, ठीक है ना। बस एंड करेक्शन में इतना ध्यान रखना, पैर बाहर निकलते हैं वेव के, है ना, सम स्टेशनरी वेव के पैर बाहर निकलते हैं। This is the best way to remember it. तुम्हें तो वेव फिट करनी है और तुम्हें वैसे ही सॉल्व करना है, ठीक है ना। अब चलो एंड करेक्शन के साथ सारे फॉर्मूले बदल जाते हैं, ठीक है। मैं कुछ फॉर्मूले बता देता हूं, कुछ फॉर्मूले बता देता हूं, कुछ फॉर्मूले बाद में करेंगे, ठीक है ना। कुछ फॉर्मूले तुम खुद ही कर लेना यार, देखो मैं बता रहा हूं क्वेश्चंस खुद ही कर लेंगे, तुम्हें खुद समझ में आ जाएगा, कुछ भी नहीं है। End correction is the most simplest thing. अगर तुम्हें ऑर्गन पाइप तुमने मुझसे पढ़ा है तो एंड करेक्शन पढ़ने की जरूरत भी नहीं है, सच बताऊं तो, क्योंकि you just need to see, मतलब मैं, मैं भी, मैं भी फॉर्मूले याद नहीं रखता हूं उसके, ठीक है। तो इसमें क्या लिखा है, अ क्लोज्ड ऑर्गन पाइप, ये क्लोज्ड ऑर्गन पाइप है और इसमें मुझे है ना लोएस्ट मोड ऑफ ऑसिलेशन या फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी निकालनी है, ठीक है। बट यार यहाँ पे विथ एंड करेक्शन है, ठीक है। तो यार यहाँ पे with end correction, with end correction, ठीक है, with end correction. I hope आपको ये बात समझ में आ रही है। तो इसका मतलब ये है कि यार जो मेरी, मेरा ऑर्गन पाइप है, क्लोज्ड ऑर्गन पाइप है, उसमें मुझे पता है यार ये, ये क्लोज्ड एंड है, तो यार यहां पे तो नोड होगी ही होगी, यहां पे एंटी नोड यहां पे कहीं होगी, है ना, इसके पैर थोड़े बाहर निकले हुए होंगे, समझ गए मेरी बात, इसके पैर थोड़े बाहर निकले हुए होंगे। तो जो आपने वेव बनानी है वो ऐसे बनानी है, सबसे छोटी वेव यही होगी ना, सबसे छोटी वेव यही होगी, यहाँ पे नोड है, यहाँ पे एंटी नोड है। Don't add nodes, nodes add करोगे तो नेक्स्ट पॉसिबल फ्रीक्वेंसी आती रहेगी। तो आपने ये देखा, आपने एक चीज रियलाइज की, आपने एक चीज रियलाइज की, क्योंकि इसका रेडियस होगा तो यार ये ई है, ई आपको पता है E is nothing but point six R, अगर इसका ये आर है रेडियस तो ठीक है ना, ये ई है। अब इसमें फॉर्मूला कैसे बनेगा, इसमें फॉर्मूला कैसे बनेगा, वेलोसिटी ऑफ साउंड, साउंड से बनती है ना साउंड की स्टेशनरी वेव, तो वेलोसिटी इज वी, तो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी क्या होगी, V by lambda, V by lambda, F V is equal to F lambda होता है। तो वेलोसिटी तो वी पता है आपको, वेलोसिटी तो वी पता ही है आपको, ठीक है। लैम्डा क्या होगा इस केस में, now this is an interesting bit, now this is an interesting bit. अब तुम्हें पता है यार ये लैम्डा बाय फोर है, ठीक है यार, ये तुम्हारा लैम्डा बाय फोर है, तो तुम लिखोगे लैम्डा बाय फोर, क्योंकि ऑब्वियसली बात है लैम्डा बाय फोर फिर लैम्डा बाय फोर, एक पूरी वेव बहुत ऐसे ऐसे बनेगी ना, तो lambda by four is equals to not L but L plus E, ठीक है। लैम्डा बाय फोर ये है पूरी वेव, देखो इसके पैर भी बाहर निकले हुए हैं, lambda by four is L plus E, बस ये चेंज हो जाता है, ये चेंज हो जाता है। तो सारे फॉर्मूले में ये एक ट्रिक याद कर लेना, एक ट्रिक है, ठीक है, क्योंकि यार यहाँ पे एक ही जगह पैर निकलते हैं, तो ट्रिक है कि replace L by L plus E, सारे फॉर्मुलों में ये ऑल द फॉर्मुलों का एक ट्रिक है एंड करेक्शन में, replace L by L plus E, ठीक है ना, replace L by L plus E, क्योंकि अभी यार ये थोड़ा सा वैसा गंदा दिख रहा है तो एल कैपिटल कर लो, बस ये है, है ना। फॉर क्लोज्ड, ये क्लोज्ड के लिए है क्योंकि क्लोज्ड में एक ही जगह पैर निकल, निकल रहे होंगे, एक ही जगह पैर निकल रहे होंगे, तो replace L by L plus E, that's it, that's it. यहां पे आप क्या करोगे, समझे मेरी बात, lambda is equals to 4 times L plus E, ये हो गया, इसको आप यहां पे भेजोगे। अब देखो एफ नॉट का फॉर्मूला क्या है, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला क्या है, we upon, है ना, V upon four, four L plus E, याद है we by four L था फॉर्मूला विदाउट एंड करेक्शन, अगर ई जीरो होगा we by four L था, एल को आपने रिप्लेस किया एल प्लस ई से, बस समझे। जो आपका विदाउट एंड करेक्शन का फॉर्मूला था, जहां अगर आप खाली वेवलेंथ को यहां से यहां तक लेते तो इस ट्रिक को याद कर लेना, क्योंकि क्लोज होते हैं, क्लोज में पैर एक ही जगह निकलेंगे, तो एल को एल प्लस ई से रिप्लेस करना है। और, और ओपन में क्या होगा, ओपन में पैर यहां भी निकलेंगे यहां भी निकलेंगे, तो एल को एल प्लस टू ई से, L plus E, L, L plus E plus E, मतलब एल प्लस टू ई से रिप्लेस करना पड़ेगा इन इन that case. सारे फॉर्मूले ऐसे बदल जाएंगे। बट ये फॉर्मूला कैसे आया आपने देख लिया। अगर आपने इससे पहला वाला लेक्चर देखा था तो you will really love this. Hearts आते रहने चाहिए, इस लेक्चर को शेयर करते रहो, ठीक है। मजा आ गया। Is this absolutely clear fundamental frequency? अरे यार आजकल तुम लोगों के <laughs> सबके यहाँ क्या एग्जाम चल रहे हैं ना, तो यार हमें भी लगता है कि हमें, हमारे भी एग्जाम होने चाहिए इस टाइम पे, है ना, क्योंकि यार सारी जनता भी एग्जाम पे फोकस कर रही है, I know that, but यार सिलेबस भी कंप्लीट कराना है, उसके बाद हम मतलब बहुत मस्त करने वाले। बट यार जितने बच्चे अभी अटेंड नहीं कर रहे, मैं जानता हूँ काफी सारे बच्चे अटेंड नहीं कर रहे एग्जाम की वजह से, उनके लिए काफी प्रॉब्लम होने वाली है, क्योंकि मैं चाहता हूं कि यार एग्जाम खत्म होते ही ना आप अपने सारे फ्रेंड्स को बता देना जो अटेंड नहीं कर रहे, आस्क देम टू जल्दी से cover all of this up, क्योंकि उससे ही फायदा उनको होगा, ठीक है। F naught is equals to four V upon four times L plus E, is this clear? ठीक है जी। अब ओपन ऑर्गन पाइप के लिए कर लेते हैं फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, बस यही है ट्रिक। सारे फॉर्मूले कैसे बदलेंगे तुमने देख लिया, सारे फॉर्मूले कैसे बदलेंगे तुमने देख लिया। अब यार ये ओपन ऑर्गन पाइप है, ये एक ओपन ऑर्गन पाइप है, इसमें भी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। अब तुम्हें पता है यार यहाँ पे एक एंटी नोड होगा, यहाँ पे एक एंटी नोड होगा और बीच में एक नोड होगा, दो एंटी नोड्स के बीच में एक नोड होता है। ये सबसे छोटी फ्रीक्वेंसी है, सबसे छोटा पीस है केक का, सबसे छोटा पीस है केक का, है ना। मैंने आपको बोला था ना कि हमेशा एक स्टैंडिंग वेव बना दिया करो यार, है ना, बना दिया करो। ये एक नोड है, ये एक नोड है, ये एक नोड है, ये एक नोड है, दो ओपन एंड है तो एंटी नोड एंटी नोड है, तो दो एंटी नोड को पकड़ो, दो क्लोजेस्ट एंटी नोड को पकड़ो। ये सबसे छोटा पीस है केक का जो आप काट सकते हो, ये सबसे छोटी फ्रीक्वेंसी है इसमें जो फिट कर सकते हो। एक स्टेशनरी वेव की सबसे छोटी फ्रीक्वेंसी आपने इसमें फिट कर दी। पैर बाहर निकल रहे हैं, दोनों तरफ से निकल रहे हैं, दोनों तरफ से निकल रहे हैं पैर बाहर, दोनों तरफ से निकल रहे हैं पैर बाहर, यहां से भी निकल रहे हैं, यहां से भी निकल रहे हैं। तो अब आप क्या बोलोगे, this is lambda by four, lambda by four, ठीक है। तो यार आपने क्या बोला, lambda by two, lambda by four plus lambda by four, lambda by two is, is equal to what, is equal to this entire distance L plus two E, ठीक है।
ठीक है, is equals to L plus two E, तो lambda is equals to 2 times L plus two E. तो बेसिकली कम से कम फ्रीक्वेंसी की वेवलेंथ तुम्हें पता चल गई है, है ना। अगर यार यहाँ पे वेलोसिटी v है तो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी क्या है, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी क्या है, है ना, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी क्या होगी, डालो इसमें, तो ये क्या हो जाएगी, v by 2 times L plus two E. इसको ध्यान से देखो, एंड करेक्शन के बिना फॉर्मूला क्या था, एंड करेक्शन के बिना फॉर्मूला था v by two L E. End correction को जीरो कर दो, देखो एंड करेक्शन को जीरो कर दो, इसको मैंने छुपा दिया है ना, एंड करेक्शन को हटा दो, तो यही फॉर्मूला था ना एंड करेक्शन के बिना, जब पैर बाहर नहीं निकल रहे थे। तो बस वही है कि इस बार लेंथ थोड़ी ऐसे हो गई, एल यहाँ पे भी पैर बाहर निकले, यहाँ पे भी पैर बाहर निकले। इसमें एक ट्रिक है सारे फॉर्मूले के लिए। ट्रिक क्या है, ओपन के लिए, for open organ pipes, for open organs, ठीक है, for open organs, organ pipes है ना, just replace L by L plus two E, ये है बस, ये एक सिंपल सी एक रामबाण है इसका, ठीक है, इसको ऐसे यू, यूज कर सकते हो, ठीक है ना। I hope आपको ये बात समझ में आ गई है, ठीक है। Replace L by L plus two E, सारे सवाल हो जाएँगे इससे, ठीक है। अब कुछ क्वेश्चंस करते हैं, तो अब कुछ क्वेश्चंस करते हैं, ठीक है ना। ऑलवेज रिमेंबर दिस ट्रिक, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ओपन में दो जगह से, दो जगह से पैर निकलते हैं तो ई और ई ऐड होता है, तो एल को रिप्लेस करना पड़ता है एल प्लस टू ई से। तुम बस ये मान रहे हो एक तरीके से, ये एक ऐसा है, एक ऑर्गन पाइप है जो यार यहाँ से लेकर यहाँ तक है, तो सारे फॉर्मूले मैच कर जाएँगे ना। तो एल को तुम रिप्लेस कर रहे हो एल प्लस टू ई से, बस यही एक चीज है, आपको ये समझनी पड़ेगी। इसमें आपको ये समझना है कि जब भी रेडियस है, कंसिडरेबल रेडियस है ट्यूब का, तो वो थोड़ी देर के बाद रियलाइज करेगी कि रेयरर मीडियम हो चुका है, है ना, थोड़ी देर के बाद रियलाइज करेगी। अगर बहुत छोटे होल से निकलोगे तो बहुत जल्दी रियलाइज कर लोगे, हाँ यार ओपन हो गया है, रिफ्लेक्ट हो जाओ, है ना, डेंसर से रेयरर में पहुँच चुके हैं, रिफ्लेक्ट होना है, रिफ्लेक्ट होना है, समझ रहे हो मेरी बात। तो इसीलिए एंड करेक्शन तब आता है जब रेडियस बड़ा होता है, ठीक है जी। अब कुछ क्वेश्चंस करते हैं। अब देखो ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है क्योंकि इसने खुद ही पूछ लिया है। इस क्वेश्चन में एंड करेक्शन वर्ड नहीं है, इस क्वेश्चन में एंड करेक्शन वर्ड नहीं है, बट उन्होंने तुमसे पूछ लिया है please tell me what is the radius of the tube, है ना, रेडियस ऑफ द ट्यूब। एक ही फॉर्मूला है जहां पे रेडियस ऑफ द ट्यूब आता है, तुम सबको पता है, और वो होता है E is equals to point six R. तो बेसिकली वो तुमसे एंड करेक्शन पूछे, ये भी पूछ सकता था, या रेडियस ऑफ द ट्यूब पूछे, ठीक है, समझे मेरी बात। मतलब ये एंड करेक्शन का सवाल है। पहला तुम्हें हिंट मिल चुका है, ये एक एंड करेक्शन का सवाल है। इसमें दे रखा है एक ट्यूब है जो एक ओपन ट्यूब है, ओपन ऑर्गन पाइप है, ट्यूब या ऑर्गन, ऑर्गन पाइप है, जिसका लेंथ है 48 centimetre. It is open at both ends, its fundamental frequency is इतना, इट्स फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी इज इतना, and its sound, sound of velocity in air is 320। और ये दोनों सेम है, v is equal to F lambda के हिसाब से लैम्डा कितना होना चाहिए, लैम्डा तो, तो मेरा 1 होना चाहिए, 1 मीटर होना चाहिए, ठीक है, 1 मीटर होना चाहिए। अरे यार इससे तो मेरे को समझ में आ गया कि मेरा ई वन होगा। अरे यार ये पहला वाला तो मैंने ऑलरेडी निकाल लिया आंसर।
ठीक है, वन बाय पॉइंट सिक्स मेरा पहला आंसर होगा, ठीक है ना। Estimate the radius of the tube, मतलब एंड करेक्शन निकालेंगे, एंड करेक्शन से रेडियस निकालेंगे, ठीक है ना। Also find the fundamental frequency if one, one end is closed. तो बेसिकली दो पार्ट्स हैं क्वेश्चन के, मतलब दो पार्ट्स हैं क्वेश्चन के। तो पहले हम क्या करेंगे, फर्स्ट पार्ट है ना, पहले हम फर्स्ट पार्ट करेंगे, फर्स्ट पार्ट करेंगे जहां पे हम ई निकालेंगे या आर निकालेंगे, एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं दोनों, एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं दोनों, ठीक है। मतलब यहाँ पे एंड करेक्शन होगा ही होगा, एक रेडियस है प्रॉपर, वेव के पैर निकलेंगे ही निकलेंगे। इसमें क्या गिवन है, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी गिवन है। चलो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी को ड्रॉ करते हैं। तो यार यहाँ पे let's draw the fundamental frequency, ठीक है। फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी मतलब सबसे छोटी फ्रीक्वेंसी। आपको पता है यार यहाँ पे एक एंटी नोड होगी, आपको पता है यार यहाँ पे भी एक एंटी नोड होगी, और दो एंटी नोड्स के बीच में एक नोड होगी। ये सबसे छोटी, ये सबसे छोटा पीस ऑफ द केक है जो तुम बना सकते हो। मैंने बताया था ना, जो सबसे छोटा पीस ऑफ द केक है वो तुम्हें यहाँ पे फिट करना है, बस वही वाला है। फॉर्मूला क्यों रटना है, हमेशा करो करो, मैं तो बोलता हूँ डोंट रिलाय। मैंने ये तुम्हें कभी 48 हार्मोनिक नहीं देंगे, हमें तो दे सकते हैं, मैं ये नहीं बोल रहा नहीं देंगे, अब ये सुन के दे देंगे, बट यार उसमें तुम निकाल सकते हो, फॉर्मूला डिराइव कर कर करके निकाल सकते हो तुम, है ना, ठीक है। तुम्हें पता ही है यार एफ नॉट होगा, फिर टू टाइम्स एफ नॉट होगा, फिर थ्री टाइम्स एफ नॉट होगा, है ना। तो 48 हार्मोनिक 48 टाइम्स हो जाएगा, है ना, क्योंकि it is like the string वाला केस है ना, ओपन एंड है, सिमेट्रिक है, स्ट्रिंग वाला होता है इसका, है ना, इसमें सारे हार्मोनिक्स एग्जिस्ट करते हैं। अब यार इसमें जो वेव होगी वो यार ऐसी होगी, ये पैर ऐसे निकले हुए, हाँ जी हाँ ठीक है, आप जाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हाँ मैं को, रुक एक मिनट, हाँ अर्जुन जा, हो गया ना, ठीक है ठीक है, थैंक यू, है ना। ये समझ में आ गया, है ना, ये समझ में आ गया। तो अब आपको ये समझ में आ गया कि यार ये तुम्हारा लैम्डा बाय फोर है, ये सबसे छोटी फ्रीक्वेंसी है, lambda by four plus lambda by four. तो तुमने बोला lambda by two, total lambda by two किस चीज के बराबर है, एल प्लस टू ई के बराबर है, एल प्लस टू ई के बराबर है, है ना। समझे मेरी बात, समझे मेरी बात। और तुम्हें यार ये भी पता है v is equals to F lambda होता है, v is equals to F lambda होता है। और यार तुम्हें पता है यार ये फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी के लिए तुम्हें यार ये गिवन है समहाउ, ये गिवन है कि फ्रीक्वेंसी कितनी है 320, है ना, वेलोसिटी क्या गिवन है 320 एसआई में, तुम्हें ये एसआई में गिवन है, ठीक है। तो लैम्डा, तो लैम्डा कितना हो गया 1 मीटर। तो यार ये तुमने निकाल लिया है कि इसकी वेवलेंथ तुम्हारी 1 मीटर होगी, ठीक है। तो अब तुम्हें पता है यार ये लैम्डा बाई टू है, तो ये हाफ मीटर होना चाहिए, ये पूरा का पूरा हाफ मीटर होना चाहिए, ठीक है, हाफ मीटर होना चाहिए, ठीक है। अब यार क्योंकि यार ये सब कुछ सीजीएस में गिवन है यार, ये गंदा गंदा सीजीएस, तो इसमें कन्वर्ट नहीं करना चाहता, पॉइंट फोर एट लिखूंगा, चलो पॉइंट फोर एट से कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये लैम्डा इसका 1 आ गया, है ना, तुम्हें समझ में आ गया कि लैम्डा इसका 1 होना चाहिए, ठीक है, लैम्डा इसका 1 होना चाहिए। तो यार इस फ्रीक्वेंसी को लिखो, इस फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी को लिखोगे कैसे, इसको लिखोगे तुम ऐसे we बाय, देखो जल्दी से, we बाय, है ना, इसको ऐसे भी कर सकते थे, है ना, ये, ये तो एक तरीका हो गया, दिस इज, uh, चलो इसको और वाला लिख दो, है ना, fundamental frequency is V by, है ना, वी बाय लैम्डा, यहां से क्या आया, lambda is equals to 2 times L plus two E, ठीक है। तो ये फॉर्मूला तुमने यहां से डिराइव कर लिया। V बाई टू एल होता, V बाई टू एल होता मेरे बच्चे, V बाई टू एल होता अगर, V बाई टू एल होता अगर एंड करेक्शन नहीं होता, L is replaced by L plus two E क्योंकि दोनों एंड्स ऐसे हैं, ठीक है। तो ये फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला हो गया, ये फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला हो गया, ठीक है। अब यार यहाँ पे फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी कितनी गिवन है, ये गिवन है तुम्हें 320, ठीक है, ये तुम्हें गिवन है 320, ये भी तुम्हें गिवन है 320, ठीक है। और यार यहाँ पे तुम्हें क्या गिवन है, 2 टाइम्स एल प्लस टू ई, ये गिवन है। अब यार यहाँ पे क्या करोगे, L plus two L plus four E is equals to 1 metre, is equals to 1 metre. तो जल्दी से बताओ 0.48 क्या हो रहा है, ये 0.48 प्लस 0.48 है ना, ये क्या है 0.48 प्लस 0.48 क्या होगा, 0.96, ये क्या हो जाएगा 0.96, ठीक है ना। अब देखो यार यहाँ पे इसको लिख रहा हूं मैं 0.96, 0.96 मीटर, ठीक है, plus four E is equals to 1, तो ये 0.04 हो गया, तो ई क्या आया तुम्हारा 0.01 मीटर, ई तुम्हारा आया 0.01 मीटर या 1 सेंटीमीटर, या 1 सेंटीमीटर आया, ई आ गया तुम्हारा 1 सेंटीमीटर। अब यार अगर ई तुम्हारा 1 सेंटीमीटर है, यहां से आओ, अब अगर ई तुम्हारा 1 सेंटीमीटर है तो तुम्हारा रेडियस क्या होगा, ई बाय 0.6, ये आ जाएगा तुम्हारा 1.67। बहुत ही मेथोडिकल और बहुत ही सिंपल सरल सवाल था ये, बहुत ही मेथोडिकल और बहुत ही सिंपल सरल सवाल था ये। अबे यार ये कचरा कर दिया अपन ने यार, खुद ही अपन ने कचरा कर दिया, ठीक है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसको यहां से कनेक्ट कर लो, ठीक है, यहां से कनेक्ट कर लो, ये तुम्हारा पहला आंसर हो गया, ये तुम्हारा पहला आंसर हो गया, ठीक है ना। पहला आंसर बहुत आसानी से तुमने कर लिया, पहला आंसर तुमने बहुत आसानी से निकाल लिया, तुम्हें पता चल गया रेडियस पूछा है तो मतलब एंड करेक्शन का प्रॉब्लम होगा। पहले तो तुमने एकदम से देखा अरे यार रेडियस तो नहीं पूछते कभी भी, वी बाय फोर एल यही होता है, बट फिर तुमने बोला नहीं यार एंड करेक्शन रेडियस है ना, क्योंकि तुम्हें यह पता था कि एंड करेक्शन 60% ऑफ रेडियस होता है, मतलब अगर यार ये एक्स है ना तो यार ये एंड करेक्शन इसका थोड़ा सा कम होगा, है ना, 60% ऑफ एक्स होगा, 0.6 एक्स निकलेगा, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हाँ अब यार देखो एक चीज, एक और चीज, अगर ई कभी-कभी डायमीटर भी गिवन होता है, है ना, तो ये क्या होता है 0.6 आर। अब देखो अच्छे बच्चे क्या करते हैं, <laughs> डायमीटर <laughs> समझे मेरी बात, डायमीटर वो बोलते हैं यार 60% ऑफ रेडियस है तो 60% ऑफ डायमीटर भी होगा, दैट इज गधापंथी। पहले डायमीटर से रेडियस निकाल लो, दो स्टेप में कर लेना, डायमीटर से मत करना प्रॉब्लम को सॉल्व, है ना। और अगर करना भी है चलो उसको डी बाई टू लिख दो, तो ये क्या हो जाएगा 0.6 डी बाई टू, तो ये हो जाएगा point three times of the diameter, thirty percent of the diameter और sixty percent of the radius. तुम तो रेडियस से याद रखना, ठीक है, सिक्सटी परसेंट ऑफ द रेडियस से ही याद रखना। डायमीटर तुम्हें गिवन है तो रेडियस निकालो पहले, फिर एंड करेक्शन निकालो, वैसे ही करना है, ठीक है ना, और कैसे भी नहीं करना है। मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि एक क्वेश्चन आया था पहले और उसमें बहुत सारे बच्चों ने वो गलती कर दी थी जल्दी जल्दी में, फालतू में, ठीक है ना। क्लियर है? ओके, अब इसको देखो, अब एक, एक पार्ट, अब इसी में तुमने एक को क्लोज कर दिया, ठीक है, एक तरीके से एक ओपन ऑर्गन पाइप था, एक ओपन ऑर्गन पाइप ने तुमने एक पॉइंट को ऐसे क्लोज कर दिया, तो अब ये क्लोज्ड ऑर्गन पाइप हो गया, अभी क्लोज्ड ऑर्गन पाइप हो गया, यही अड़तालीस सेंटीमीटर वाला तुमने क्लोज कर दिया। और अब बोला है, अब तुम्हें पता है इसका एंड करेक्शन कितना है, अब तुमने निकाला रेडियस तुम्हें पता है, एंड करेक्शन पता है, so you know that end correction is one centimetre, है ना, तुम्हें पता है। अब तुम्हें ये निकालना है कि इसमें फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का, अ, क्या वैल्यू होगा, what is the fundamental frequency one end is closed. अब इसमें तुम्हें फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट करनी है, ठीक है। अब इसमें तुम्हें फंडामेंटल, क्योंकि रेडियस तुम्हें पता था और एंड करेक्शन तो सेम ही रहेगा, रेडियस है ना, तो इतना है ना, तो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी निकालना है। ये सेकंड पार्ट है, this is the second part of the problem, second part of the problem. अब बहुत सारे बच्चे बोलेंगे सर इसका तो हमें फॉर्मूला याद है, है ना, इसको तो फॉर्मूला याद है, क्लोज्ड का, क्लोज्ड का तो फॉर्मूला हमें या-, याद है। ये क्या होता है, वी बाय फोर एल होता है, वी बाय फोर एल होता है। बट यार यहाँ पे आपने एल को रिप्लेस कर दिया एल प्लस ई से, क्योंकि एक ही जगह पैर निकल रहे हैं, एक ही जगह आप, आपके पैर निकल रहे हैं, ठीक है ना। कुछ लोग इसको ऐसे डायरेक्टली कर सकते हैं। अब आपको वेलोसिटी पता है यार, है ना, velocity in, uh, speed of sound in air पता है, यहाँ पे आप तीन सौ ये डालोगे, लेंथ पता है तुम्हारा, ई, ई भी पता है, तो एफ नॉट आ जाएगा तुम्हारा। एक तो ये तरीका है, एक तरीका है नहीं यार अब हमें तो डिराइव करने में मजा आता है सर, है ना, हम तो ये हमें पता है ये यहाँ पे एंटी नोड होगा क्योंकि ये ओपन है, ये नोड होगा क्योंकि ये क्लोज्ड है, ठीक है। अब आप इस वेव को ऐसे निकालोगे, ठीक है, ऐसे पूरे पैर बाहर निकालते हुए, है ना, ये सबसे छोटी वेव पॉसिबल है। अगर ये एक नोड है और ये एक एंटी नोड है तो आपने एक आधी लैम्डा बाय फोर यहाँ पे बना दी, है ना, आधी लैम्डा बाय फोर यहाँ पे बना दी, और तुमने ये बोला कि यार ये जो लैम्डा बाय फोर है, ये जो लैम्डा बाय फोर है वो किस चीज़ के बराबर है, एल प्लस ई के बराबर है, ठीक है ना, क्योंकि आपको पता था यार ये तुम्हारा एल है और तुम्हें पता था यार ये तुम्हारा ई है, तो ये एल प्लस ई के बराबर था, तो उसको तुमने कर दिया एल प्लस ई के बराबर, तो तुम्हें पता चल गया कि lambda is four times L plus E, और तुम्हें पता है कि फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी क्या होगी, V by lambda which is V upon L plus, है ना, ये, ये तुमने डिराइव कर दिया, बेसिकली तुमने वही चीज यहाँ पे डिराइव कर दी है, ठीक है, you just derive that thing here, ये फॉर्मूला तुमने यहाँ पे डिराइव कर दिया है, ठीक है। बस अब इसको निकालो, इसको निकालो जल्दी से, है ना। ये क्या है, थ्री ट्वेंटी फ्रीक्वेंसी है, सीजीएस में कर ले क्या, चलो यार इसको, चलो अभी, अभी ना सीजीएस में कर लेते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे ही ओनली हियर, हियर सीजीएस में कर लेते हैं। थ्री ट्वेंटी मीटर्स पर सेकेंड है ना, तो इसको थ्री ट्वेंटी सेंट दो ये ऐड करो, सेंटीमीटर पर सेकेंड कर दो, ठीक है जी। फोर एल क्या है 48 सेंटीमीटर, ई क्या है 1 सेंटीमीटर, तो ये, ये कितना हो जाएगा 49 सेंटीमीटर। देखो सेंटीमीटर सेंटीमीटर कैंसिल हो गया, हर्ट्स में आ जाएगा आंसर, हर्ट्स में आ जाएगा आंसर। देखते हैं क्या आता है। फोर, फोर एट ज़ा थर्टी टू, आठ हज़ार बाय पचास, आठ हज़ार बाय पचास, समथिंग पचास के आसपास, तो eight hundred by five, eight hundred by five, हाँ ये कुछ वन सिक्सटी, हाँ वन सिक्सटी थ्री आ जाएगा, ठीक है ना, ये आ जाएगा तुम्हारा वन सिक्सटी थ्री हर्ट्स, ठीक है। पचास से वन सिक्सटी आ जाता तो तुम्हें पता चल जाता कि वन सिक्सटी के आसपास वाला आंसर है, है ना, तो बी क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो आई होप आपको ये बात समझ में आ रही है। Now let's move forward. अब इसको देखिए, अ रेजोनेंस ट्यूब, एक ये, ये रेजोनेंस ट्यूब है, एक ये, ये वाली भी रेजोनेंस ट्यूब है, ठीक है ना। इसमें आपने बस पानी का लेवल नीचे कर दिया, तो ऑब्वियसली बात है अगर फ्रीक्वेंसी सेम है, ध्यान से देखो, अगर frequency of the fork यार यहाँ पे एफ है और यहाँ पे भी एफ है, और velocity of sound in air is v, तो लैम्डा सेम रहेगा। तो यार यहाँ पे लैम्डा बाय फोर फिट हो रहा है एक क्लो-, एक क्लोज ऑर्गन पाइप की तरह, और ये यहाँ पे लैम्डा बाय फोर मतलब basically lambda by four, lambda by four, three lambda by four, मतलब नेक्स्ट पॉसिबल, अ, यहाँ पे बेसिकली फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी आ रही है, यहाँ पे फर्स्ट ओवरटोन आ रही है पानी को नीचे करने से, वही वेवलेंथ यहाँ पे फिट हो रही है, ठीक है। अब यार अब पहली चीज, ये क्वेश्चन एंड करेक्शन का है क्योंकि गिवन है, यहाँ पे पूछ ही लिया तुमसे एंड करेक्शन है, तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। मतलब रेजोनेंस ट्यूब में भी तुम्हारी रेजोनेंस ट्यूब भी यहीं तक है, तुम्हारी रेजोनेंस ट्यूब भी यहीं तक है। और यार ये देखो वेव के पैर निकल रहे हैं यहाँ पे बाहर, है ना, वेव के जो पैर हैं वो तुम्हारे ऐसे निकल रहे हैं, ठीक है ना, ये यहाँ से निकल रहे हैं और इसमें भी वेव के पैर ऐसे निकल रहे हैं, ठीक है ना, ई ई निकल रहा है दोनों में। ये लेंथ तुम्हें गिवन है, ये लेंथ तुम्हें गिवन है, ये लेंथ तुम्हें गिवन है, ये लेंथ तुम्हें गिवन है। सो दैट्स वन थिंग। अब यार यहाँ पे तुम्हें क्या निकालना है, तुम्हें एंड करेक्शन ही निकालना है। You have to find out what the end correction is, you have to find out what the end correction is. Resonance tube resonates with a tuning fork with a frequency, अब देखो ध्यान से, with a frequency of 256 hertz. तो ये फ्रीक्वेंसी गिवन है 256, 256, दोनों में 256, 256 हर्ट्ज। फिर तुमने देखा कि यार, अ, फर्स्ट रेजोनेटिंग कॉलम है ना, the length of the first resonating air column is इतना, मतलब फर-, अ, ये फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है, ठीक है, ये इतना है और नेक्स्ट वाला इतना है। तो पहले तो ये रियलाइज करो कि एंड करेक्शन क्यों है। अगर ये 32 है तो खुद सोच के देखो, अगर ये पीस लैम्ड, ये, ये पीस 32 है तो ये 32 होगा, ये भी 32 होगा, ये भी 32 होगा, है ना। तो तीन गुना होना चाहिए, तो 32 का तीन गुना कितना होगा, 96 होगा। अब ये वैसे ही मैच नहीं कर रहे, 32 और 96 नहीं है ये, इसलिए ये, ये फर्क इसलिए आ रहा है क्योंकि एंड करेक्शन भी है, है ना। कभी-कभी प्रॉब्लम में ये रियलाइज करना पड़ता है, कभी-कभी गिवन नहीं होता एंड करेक्शन, कभी-कभी सच में गिवन नहीं होता एंड करेक्शन, बस ये गिवन होगा कि यार ये और ये है, तुमने देखा ये फिट नहीं हो रहा यार, क्योंकि यार यहाँ पे फर्स्ट हार्मोनिक में लैम्डा बाय फोर, ये लैम्डा बाय फोर है, और यार यहाँ पे जो लैम्डा होगी वो थ्री लैम्डा बाय फोर होगी।
तो लैम्डा बाय फोर और थ्री लैम्डा बाय फोर वो मैच नहीं करते, कॉलम्स के जो लेंथ होते हैं वो मैच नहीं करते, मतलब वहाँ से पता चलता है कि एंड करेक्शन का प्रॉब्लम है। तो वो थोड़े ट्रिकी प्रॉब्लम होते हैं, वो नेक्स्ट प्रॉब्लम वैसा तुम्हें दिखा, दिखाई देगा, ठीक है। वो तुम्हें हमेशा नोटिस करना, ये एक चीज मैंने तुम्हें पहले से बता दी, ये थोड़ी सी एडवांस चीज मैंने बताई है, ठीक है। अब यार तुमने देखा यार ये फर्स्ट कॉलम है, तो यार ये तुमने पहले यहाँ पे रियलाइज किया, ये तो फंडामेंटल, ये तो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है, ठीक है। ये आपका फर्स्ट ओवरटोन है, फर्स्ट ओवरटोन है, ठीक है, है ना, समझे मेरी बात। तो यार ये इसका एफ नॉट है, ये इसका एफ फर्स्ट है, ये इसका एफ फर्स्ट है। तो अब आपको यार ये चीज समझ में आनी चाहिए कि यार यहाँ पे एक इसमें L, L one plus E, आप क्या लिखोगे, L one plus E fundamentally है ना, पहले वाले, अ, केस के लिए आपने क्या किया, L one plus E is lambda by four, ठीक है, आप ये लिख दोगे इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। इसको लिख दो एल वन, इसको लिख दो L two, C G S में है, चलो सी जी एस में ही करेंगे इस प्रॉब्लम को। अबे यार सी एस में कर दिया अपन ने, <laughs> सी जी एस में करेंगे इसको, है ना, ठीक है। ये पहला इक्वेशन लिख दिया, ये आपका लैम्डा बाय फोर होगा। कैसे पता चला, कैसे पता चला, ऑब्वियस ही बात है यार, यहाँ पे पानी है, यहाँ पे नोड होना ही होना है, यहाँ पे एंटी नोड होना ही होना है, तो ये सबसे छोटी फ्रीक्वेंसी पॉसिबल है। नेक्स्ट पॉसिबल फ्रीक्वेंसी कैसे, यार ये नोड होगा और फिर यार यहाँ पे एक नोड होगा, तो यार ये फिगर तो आपको पता होना चाहिए, खुद बना भी सकते हो। तो यार इसमें दो नोड्स, एक और नोड ऐड करोगे तो आपको क्या रियलाइज होगा कि lambda by two plus lambda by four, है ना, तो यार यहाँ पे क्या आएगा थर्ड वाले में, है ना, थ्री लैम्डा बाय फोर, और ये क्या होगा एल टू प्लस ई के बराबर, क्योंकि ओपन एट वन एंड है, ठीक है, L two plus E, L two plus E, और यहाँ पे तुम क्या बोलोगे, है ना, समझे मेरी बात यार, यहाँ पे तुम बोलोगे L one plus E is lambda by four, ठीक है, और यार यहाँ पे तुम बोलोगे L two plus E is three lambda by four, ठीक, दिख रहा है ये, दिख रहा है ना, ठीक है यार, इसको ना चेंज कर देते हैं यार, क्योंकि एल और ई में तुम कंफ्यूज ना हो जाओ। L one L two, L one L two, ठीक है जी, हटाओ, बस आ गया, हो गया, done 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 है, डन है, डन है, ठीक है ना। इससे क्या है, बस वैल्यूज डाल दो, है ना यार, यहाँ पे ये और ये तो गिवन है ना तुम्हें, ये क्या गिवन है थर्टी टू, और यार ये तुम्हें गिवन है हंड्रेड, तो ई आ जाएगा इससे, एंड करेक्शन भी आ जाएगा और लैम्डा भी आ जाएगा, दोनों निकाल लो यार, तुम दोनों निकालो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तुम दोनों निकालो, ठीक है ना। तो ये एग्जैक्टली ऐसा ही है। अबे यार, अबे ये क्या है, हाँ ये कुछ गड़बड़ कर दिया अपन ने यहाँ पे, थर्टी टू प्लस ई, हाँ थर्टी टू प्लस ई होगा, है ना, ठीक है। तो ये ई आ जाएगा टू सेंटीमीटर, ई आ जाएगा तुम्हारा टू सेंटीमीटर इससे, है ना, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है। फिगर बना लिया सब कुछ हो गया, फिगर नहीं बना पाए कुछ नहीं होगा, है ना। फिगर बना लिया सब कुछ हो जाएगा, फिगर नहीं बनाया तो कुछ नहीं होगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, let's move on. A uniform tube, a uniform tube open at both ends, है ना। तो तुमने एक यूनिफॉर्म ट्यूब है which is open at both ends, है ना, ठीक है। अब उसको तुमने डिप किया पानी में, प्लीज अंडरस्टैंड दिस, ये ओपन एट बोथ एंड्स है, ठीक है, आप देख सकते हो ये ओपन एट बोथ एंड्स है, ठीक है। इसको आपने पानी में डाला, पानी में डालते ही, पानी में डालते ही आपने रियलाइज क्या किया, पानी में डालते ही आपने रियलाइज किया कि यार ओ my God, अब ये, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, this is a very good problem, very very beautiful problem, आपको मजा आ जाएगा इस प्रॉब्लम में। ये हो गया तो सब हो गया, ठीक है ना। फिर एंड करेक्शन से डरना ही नहीं है कभी, अगर ये क्वेश्चन आपसे हो गया तो एंड करेक्शन से डरना ही नहीं है, ठीक है। ये पानी है इसके नीचे यहाँ पे ना, पानी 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 पानी, है ना, बड़ी सेटिस्फाइंग साउंड है ना, और मूवमेंट भी बड़ा सेटिस्फाइंग है, पूरा पानी है, ठीक है ना। तो बेसिकली आपने पहले इसको इतना डिप, डिप कर दिया, फिर आपने थोड़ा कम डिप किया तो रेजोनेट हो गया। तो ये बेसिकली रेजोनेंस ट्यूब वाला एक्सपेरिमेंट ही आपने कर लिया। यहाँ पे आप क्या करते हो रेजोनेंस ट्यूब वाले में, आप पानी का टैप से थोड़ा कम कर देते हो नीचे, है ना, फिर ऊपर बढ़ा, बढ़ा देते हो, है ना, समझ, समझ गए ना, कॉलम को, कॉलम की लेंथ बढ़ाते हो। इसमें भी आपने कॉलम की लेंथ कैसे बढ़ाई, इसको ऊपर करके, ठीक है, ऊपर करके। अब इसमें भी इसने यही बोला है, इसमें भी, इसमें भी इसने यही बोला है। देखो ये कुछ नहीं होता है, रेजोनेंस ट्यूब घटिया चीज है, घटिया चीज है, उसमें बस ये बोलते हैं फर्स्ट, फर्स्ट फ्रीक्वेंसी, फिर सेकंड फ्रीक्वेंसी, है ना। बेसिकली ये देखो फ-, अ, fundamental frequency, first overtone with end correction, बस यही है ना। Uniform tube open at both ends, है ना, ओपन एट बोथ एंड्स। तो अब, अब ये जो तुमने डाला है अंदर, ठीक है, अबे यार, अ, रुको रुको रुको, है ना, ये जो तुमने डाला है ट्यूब, है ना, वो ट्यूब ऐसा है, ठीक है, अबे यार हट, है ना, ये ट्यूब इतना बड़ा है, ठीक है, है ना, ये ट्यूब इतना बड़ा है, है ना यार, यहाँ पे तो ये ट्यूब कितना, कितना है, इसका लेंथ कितना है, ये जो ट्यूब तुमने अंदर डाला था ये ट्यूब था सिक्सटी। अब ये क्वेश्चन तुम्हें समझ में आ गया ना क्या है, सिक्सटी सेंटीमीटर्स का ट्यूब था, है ना, सिक्सटी सेंटीमीटर्स का ट्यूब था। इसको सीजीएस में करने की कोशिश करते हैं, सीजीएस, ठीक है ना। इसको तुमने इसके अंदर डाला, अरे यार तुम्हें क्या निकालना है, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी इन एयर निकालना है, ठीक है ना। तुमने बेसिकली इसके अंदर एक और पेयर है यार, एक पेज नहीं है यार, छी, ठीक है। तो इसमें क्या है, तुमने बेसिकली इसको यहाँ रखा है ना, अभी इसमें इतनी सी स्पेस में करने की कोशिश करेंगे, फिर तुमने इसको अंदर डाला, फिर थोड़ा बाहर निकाला, तो यार यहाँ पे रेजोनेट किया, यहाँ पे रेजोनेट किया। एक कॉलम था फोर्टीन पॉइंट एट और दूसरा था फोर्टी एट, ठीक है। अब तुम्हें फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी इन एयर निकालनी है, है ना। तो इसका जो मेन पार्ट है वो ये है, है ना, ये इसका मेन पार्ट है, फाइनल पार्ट। फाइनल पार्ट क्या है इसका, ध्यान से देखो, फाइनल पार्ट इसका ये है, ठीक है। अब ये एयर में तुमने डाल दिया इसको, इसी को तुमने एयर में डाल दिया, देखो ध्यान से, है ना, सिक्सटी, सिक्सटी सेंटीमीटर, है ना, you know that this is 60 centimetre, है ना, दिस इज एल, इसको एल बोल दो, ठीक है। अब तुम्हें पता है यार यहाँ पे जो वेव होगी, एंड करेक्शन होगा या नहीं होगा ये नहीं पता है इसमें, पता नहीं, हम मान के चल रहे हैं चलो होगा, ठीक है। ये तुम्हारी नोड है, ये तुम्हारी एंटी नोड है और ये तुम्हारा एंटी नोड है। तो अब तुम्हें बेसिकली एंड में ये निकालना है कि इसकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी यहाँ पे क्या होगी। तो तुम्हें ये फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी फाइनल पार्ट ये करना है सॉल्व, है ना, फाइनल पार्ट ये करना है, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी क्या होगा, है ना, ये मैं तुम्हें बार बार नहीं कराना चाहता। ये हो जाएगा तुम्हारा वी, है ना, जो भी speed of sound in air है, है ना, लेट्स से यार यहाँ पे हर जगह वी है, ये गिवन नहीं है वैसे, speed of sound in air given नहीं है इसमें, 340, 320, 350, जो भी कुछ गिवन ही नहीं है। तो यहाँ पे भी speed of sound in air v होगी, तो वी अपॉन क्या हो जाएगा, ये वी अपॉन टू एल होता है इसका फॉर्मूला, तो ये क्या हो जाएगा two L plus two E होगा, ठीक है ना, ये आपका आंसर होगा, ये आपका आंसर होगा। बट इस आंसर को निकालने के लिए आपको ये एल पता है, है ना, बट आपको ये वी नहीं पता, आपको वी नहीं पता, आपको ई नहीं पता, बट आपको एल पता है, आपको एल पता है। एल क्या है, एल है आपका 60 सेंटीमीटर, ठीक है, एल है आपका 60 सेंटीमीटर, बट आपको एंड करेक्शन नहीं पता और आपको वेलोसिटी नहीं पता, समझ गए, ये आपको फाइनल पार्ट है। तो अब आपको ये समझ में आ गया कि यार यहां से इस भाई साहब को देख के, इन दोनों को देख के आपको दो चीजें निकालनी है, एक एंड करेक्शन निकालना है, एक velocity of sound in air निकालना है। अब मैं आपको एक सिंपल सी चीज बताना चाहता हूं, इसमें क्या है, ट्यूनिंग फोर्क की फ्रीक्वेंसी दे रखी है, ट्यूनिंग फोर्क की फ्रीक्वेंसी कितनी है, 500, है ना यार, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी क्या दे रखी है, 512, है ना, 512, 512, दोनों की फ्रीक्वेंसी 512, 512 है, ठीक है ना, समझ गए, फ्रीक्वेंसी 512, 512 है, तो और वी, वी से आपको पता है एक लैम्डा है, है ना। तो ये, ये जो पिछला वाला प्रॉब्लम था, पिछला वाला प्रॉब्लम था वही आपको सॉल्व करना है। तो पहले तो आपको रियलाइज हो गया कि यार यहाँ पे, यहाँ पे एक नोड होगी और यार यहाँ पे एक एंटी नोड बनेगी, बट यार इसमें दो नोड्स बनेंगी, नेक्स्ट मोड में दो नोड्स बनेंगे और आपको ये लेंथ गिवन है 14.8, है ना, when its tube length is 14.8 centimetres and 48 centimetres, tube resonates, it resonates with the tuning fork. मतलब पहली, पहली रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी या फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी 14.8 पे आई, फिर जब तुमने ऊपर किया तो एक और वेव फिट हो गई, है ना, है ना। तो बेसिकली अब यार फिर से एक बार दिखा देता हूँ, है ना, इट्स दिस, अरे यार कहाँ गया वो बांसुरी, है ना। अब इसको देखो, it is something like this, everyone look at this, है ना, इट इज समथिंग लाइक दिस। इसको बिल्कुल कम कर दिया, है ना, इसकी लेंथ बिल्कुल कम कर दी है, है ना। यहाँ पे एक पिस्टन है, कोई रेजोनेट नहीं हो रहा, कोई फ्रीक्वेंसी नहीं बन रही है, देखो नहीं हो रहा है, नहीं बन रहा, बढ़ा रहा हूँ, बढ़ा रहा हूँ, हाँ यहाँ पे इस लेंथ पे, इस लेंथ पे एक फ्रीक्वेंसी मिली, है ना, एक फ्रीक्वेंसी मिली, है ना। मैं सेम रेजोन, अ, सेम फ्रीक्वेंसी की एयर फेंक रहा हूँ या समथिंग लाइक दैट, है ना। अब थोड़ा और बढ़ाता हूँ, अब लूज हो गया, अब फिट नहीं हो रहा, एक वेव फिट नहीं हो रही है ना, थोड़ा बढ़ाता गया, बढ़ाता गया, हाँ एक और लेंथ पे मिला। तो अब आपको समझ में आ रहा है ना, यहाँ पे भी वेव फिट हो गई है ना, यहाँ पे भी ये बिल्कुल एग्जैक्ट यही चीज की अपन ने, एग्जैक्टली यही चीज की। तो अब यार आपको पता है, now you understand one thing कि आपका ये अगर मैं बोलूं, सबसे पहले आपको कैसे पता चलेगा कि एंड करेक्शन का क्वेश्चन है, कोई हिंट नहीं है, कोई हिंट नहीं है। That is why it is an advance problem. क्योंकि आप क्या बोलोगे, आप बोलोगे this is lambda by four. चलो आप पहले बोलोगे this is lambda by four, है ना, ये लैम्डा बाय फोर है, आप इसको बोलोगे दिस इज 14.8 और आप खुश हो जाओगे लैम्डा मिल गया, लैम्डा मिल गया, लैम्डा मिल गया। बट भाई इसको भी देख लेना थोड़ा सा, इसको भी देख ले, lambda by two plus lambda by four, है ना। दूसरे में आएगा थ्री लैम्डा बाय फोर, वो क्या है, वो क्या है, वो आ रहा है 48। बट कायदे से, कायदे से वो 14.8 इंटू थ्री नहीं आ रहा है, वो 14.8 इंटू थ्री नहीं आ रहा है, उससे समझ गए मेरी बात, ये 48 आ रहा है यार। 48, 48 डिवाइडेड बाय 3 कितना होता है, 48 को 3 से डिवाइड करो, है ना, 48 को 3 से डिवाइड करो, हम्म, 16, 16, 16, 16, है ना। तो बेसिकली ये वन इज टू थ्री नहीं है, ये वन इज टू थ्री नहीं है, तो इसमें प्लस ई भी आएगा, ये गलत है, मतलब इसमें एंड करेक्शन वाला सवाल है। तो तुमने ये, अबे यार अपनी किस्मत ही खराब है यार, इरेज ऑल कर दिया यार, इरेज ऑल कर दिया यार, ठीक चलो कोई नहीं, फिर से करेंगे, फिर से करेंगे। इतनी मेहनत, सबसे ज्यादा मेहनत जिस स्क्रीन पे की थी वही, वही कांड हो गया। ठीक है, ये पानी है, है ना, ये पानी है, ये आपका ये है, ठीक है, और इसका लेंथ क्या है, 60 सेंटीमीटर है। तो अब आपको ये समझ में आता है ये क्या है, लैम्डा बाय फोर प्लस ई है, ठीक है ना। तो आपको एक चीज समझ में आ गई, 14.8 प्लस ई, ठीक है ना, इसको अपन सी जी एस में कर रहे हैं, ठीक है, plus E is equals to lambda by four is equals to lambda by four, ये आपका पहला इक्वेशन आ जाएगा। फिर आप इसको लिखोगे 48 प्लस ई, ठीक है, 48 plus E is equals to lambda by four plus lambda by two, ठीक है ना। तो आप लिखोगे 48 plus end correction is 3 lambda by four, ये आपका सेकंड इक्वेशन हो गया। यहां से आप दो चीजें निकालोगे बच्चों, ठीक है, यहां से आप एंड करेक्शन निकालोगे और आप यहां से लैम्डा बाई, दो इक्वेशन दो वेरिएबल है ना। एंड करेक्शन आपका आ जाएगा, एंड करेक्शन आ जाएगा 1.8 सेंटीमीटर, है ना, ये आ जाएगा आपका 1.8 सेंटीमीटर, और लैम्डा आपका आ जाएगा 66.4, अबे 66.4 सेंटीमीटर, ठीक है जी, ये आ गया, ये आपका पहला पार्ट है ना, ठीक है। अब आपको ये भी पता है यार, ये जो फ्रीक्वेंसी है ये कितने 512 पे बजा रहे हो, 512 पे बजा रहे हो, 512 पे बजा रहे हो। अब आपको इसकी वेवलेंथ भी पता चल गई, दोनों में वेवलेंथ सेम है, ठीक है, इसमें लैम्डा बाय फोर फिट हो रही है, इसमें थ्री लैम्डा बाय फोर फिट हो रही है, बट आप इसकी वेलोसिटी निकाल सकते हो इन एयर, ठीक है, वेलोसिटी इन एयर निकाल सकते हो, क्योंकि फाइनल पार्ट के लिए वो बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है, फाइनल पार्ट के लिए, क्योंकि जो आपका फाइनल पार्ट है इसमें गिवन नहीं है कहीं भी, है ना, वेलोसिटी, है ना। तो basically this is your final part, ठीक है, this is your final, the final truth, <laughs> final part, ठीक है। तो फाइनल पार्ट क्या है, फाइनल पार्ट में आपने इसको रखा, इस भाई को आपने रखा यहाँ पे, इस भाई को आपने रखा यहाँ पे, ये है 60 सेंटीमीटर, ठीक है। इसमें आपने वो वेव प्रोड्यूस करी, दोनों के पैर बाहर निकल रहे हैं, ठीक है, यहाँ से और यहाँ से दोनों से बाहर निकल रहे हैं, ई प्लस ई, ठीक है। इसमें जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला होगा, इसमें जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला होगा वो क्या होगा, वी, इसमें भी V, velocity of sound in air, V upon two L होता है, but two L plus two E, ठीक है ना। ये मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ, ठीक है, इसको अपन ने कई बार कर लिया है आज, आज, आज में। तो मैंने आपको बताया था अगर आपको ये मिल जाए और आपको ये मिल जाए तो लाइफ में तो सब मस्त है, क्योंकि यार ये तो आपको पता है यार ये तो 60 है, एल तो आपको पता है 60 है, है ना, है ना जी। Is this clear, is this clear, ठीक है ना। अब यार मुझे बताओ यार, ये एफ पता है तुम्हें, लैम्डा पता है, है ना, ये जिस फ्रीक्वेंसी पे स्टेशनरी वेव बनी है, जिस पे ये बनी है 512 512, दोनों की लैम्डा पता है, v is equals to F lambda निकाल लो यार। अब यार यहाँ से निकालो, v is equals to F lambda is equals to 512 into 66.4, क्या आ रहा है देखिए जल्दी से, ये 300 कुछ आएगा, 300 नहीं एक्चुअली ये ज़्यादा आएगा, ये, ये आ जाएगा 340, 340 मीटर्स पर सेकेंड, है ना। बट जब आप इसको, क्योंकि डिवाइडेड बाय 100 नहीं है ना, डिवाइडेड बाय 100 नहीं है, तो 34,000 है ना, तो ये आ जाएगा थर्टी फोर थ्री फोर्टी, हाँ है ना, 34000 सेंटीमीटर्स पर सेकेंड, है ना, 340 मीटर्स पर सेकेंड, है ना। तो अब यार यहाँ पे आपको पता है, यहाँ पे वेलोसिटी यूज कर लो 34000 सेंटीमीटर पर सेकेंड, ठीक है ना, और ई यूज कर लो 1.8 सेंटीमीटर इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। तो यार यहाँ पे आप क्या लिखोगे, देखो इससे आंसर आना चाहिए 34000, और यार यहाँ पे लिखो 2, यहाँ पे लिखो लेंथ में 60 सेंटीमीटर, सीजीएस में कर रहे हैं अपन, plus two E two E two E, ये क्या था 1.8, तो ये हो जाएगा 3.6, ठीक है। अब मैं सॉल्व नहीं करना चाहता कि नहीं तो यार अपन ज़्यादा चीज़ें सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो ये आपका आ जाएगा कितना, 267 हर्ट्स, ये आ जाएगा 267, कर लेना, ठीक है ना। Try to do this yourself, 267.3 आ जाएगा इसका आंसर। अच्छा क्वेश्चन था, काफी अच्छा क्वेश्चन था। अब जल्दी से देख लेते हैं टॉप रैंकर सीरीज का चैलेंजर। एवरीवन, एवरीबडी, क्वेश्चंस बड़े सिंपल होते हैं यार, सच बता रहा हूँ। जो क्वेश्चन waves के बनते हैं ना, वो फालतू में तुम लोग इतना हाइप करे हुए हो waves को। And whenever you see problems like this तुम्हें लगेगा कि यार नहीं यार ये सर ने नहीं पढ़ा है, बट प्लीज बेसिक से स्टार्ट करना हमेशा। लास्ट क्वेश्चन भी वो तो मैथ्स का सवाल था, मैं तो मानता ही नहीं फिजिक्स का सवाल। याद है क्रेस्ट का दो क्रेस्ट के बीच में डिस्टेंस बता दिया, बकवास, but the math was very good, that made that question super advanced, ठीक है ना। अब ये भी एक चैलेंजर है, देखो ध्यान से, स्पेसिंग बिटवीन टू सक्सेसिव, हाँ यहाँ पे ये, ये सिंपल है यार, ये वाला तो क्या सिंपल दे दिया तुमने मैंने, two successive nodes in a standing wave, हाँ यार ये, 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 ये हो जाएगा, बेसिक है, है ना। इसका आंसर, uh, बताऊंगा अभी। If the frequency of the standing wave is kept unchanged, हाँ frequency of the standing wave is kept, kept unchanged, but tension in the string is doubled, oh tension in the string is doubled, then the spacing between the successive nodes will become, ठीक है जी समझ में आ गया, समझ में आ गया हमको। ठीक है, अब देखो ध्यान से, सबसे पहली चीज यहाँ पे let's say tension in this string is, है ना, इस स्ट्रिंग में जो टेंशन है, ये जो स्ट्रिंग है, है ना, इसमें जो टेंशन है वो टी है, लीनियर मास डेंसिटी म्यू है, तो वेव की वेलोसिटी इसमें क्या होगी, under root of T by mu. जो सेकंड केस है, जो सेकंड केस है उसमें आपको क्या गिवन है, सेकंड केस में भी ऐसा ही कुछ गिवन है कि ये जो स्ट्रिंग है यहाँ पे टेंशन तुमने टू टी कर दी और यार ये, ये तुम्हारी ये हो गई, ठीक है जी, है ना। तो अब यार यहाँ पे वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, यहाँ पे वेलोसिटी तुम्हारी हो जाएगी we dash, है ना, तो यार ये तुम्हारी टी डैश है, यहाँ पे T dash is two T, T dash is two T. अबे यार ये क्या, क्या बनाया है मैंने, क्या बनाया ये, क्या बनाया सर, है ना, टी डैश इज दिस, तो V dash is under root of two T by mu, तो ये रूट टू टाइम्स we हो गया। अगर ये वी है तो ये रूट टू टाइम्स we हो गया यहाँ पे, ठीक है ना। अब वो ये बोल रहा है कि यार यहाँ पे जो भी स्टे-, स्टेशनरी वेव बनी है, टंग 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 टंग, एक स्टेशनरी वेव बना दो, चलो इसमें ना, इसमें लेट्स मेरे कहने पे बना दो, ठीक है। तो लेट्स से इस पे एक स्टेशनरी वेव बना रहे हैं अपन, यहीं तक बनाते हैं, पूरा नहीं बनाएँगे, यहीं तक बना रहे हैं एंड सो ऑन। हमें नहीं पता क्या कितनी कितनी बन रही है ना, बस इसमें ये गिवन है कि यार ये जो डिस्टेंस है ये एक्स है, है ना, ये जो डिस्टेंस है ये एक्स है, और ऑब्वियसली बात है मतलब ये लैम्डा बाय टू है, है ना, एक्स तुम्हें एक तरीके से लैम्डा बाय टू है ना, तो ये यहाँ पे लैम्डा बाय टू ना, तो ये यहाँ पे लैम्डा तुम्हारा टू एक्स के बराबर होगा, है ना। और एक बेसिक फंडामेंटल फॉर्मूला होता है v is equals to F lambda, v is equals to F lambda, ठीक है, v is equals to F lambda. अब मुझे बस इतना बताओ, मुझे बस इतना बताओ, पहली चीज यहाँ पे v इतना है, यहाँ पे v रूट टू टाइम्स है क्योंकि टेंशन ज्यादा कर दी है, वायर उतना ही है। तो अगर यार यहाँ पे वेलोसिटी ज्यादा हो गई और फ्रीक्वेंसी सेम रख रखी है, फ्रीक्वेंसी इज केप्ट अनचेंज्ड, इन दोनों की फ्रीक्वेंसी बराबर है, ठीक है, इसमें भी फ्रीक्वेंसी एफ है, इसमें भी फ्रीक्वेंसी एफ है, तो आप मुझे बताओ यार यहाँ पे वेवलेंथ ज्यादा होगी, वेलोसिटी ज्यादा है तो वेवलेंथ ज्यादा होगी, है ना, है ना। वेलोसिटी को अगर आप बढ़ाओगे तो वेवलेंथ भी बढ़ेगी, वेवलेंथ बढ़ेगी तो ये लैम्डा बाई टू, यार यहाँ पे डिस्टेंस थोड़ा बड़ा ही होगा, ठीक है, थोड़ा बड़ा ही होगा, थोड़ा बड़ा ही होगा ना, ये x dash will be bigger, ये जो एक्स डैश है पहली बात बड़ा होगा, तो कुछ ऑप्शन तो भैया घर भेज दो, खच्चैक खच्चैक ये लग रहा है वैसे रूट टू का फैक्टर आ रहा है, बिल्कुल यही आंसर है। अब ये निकाल लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है <laughs> कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसको निकाल लेते हैं। अब मुझे एक चीज बताओ, पहले वाले में ये इक्वेशन लगाएँगे, दूसरे वाले में भी ये इक्वेशन लगाएँगे, लगाते हैं, ठीक है। इसमें ब्लू से लगाएँगे क्योंकि ब्लू से बनाया तो इसको लिखते हैं v is equals to F, lambda कितना है टू एक्स, ठीक है। और ये यहाँ पे भी लैम्डा डैश क्या होगा, टू रूट एक्स, है ना। आ, हाँ समझ गए ना, रू, रू है ना, two, uh, x dash, two x dash, ठीक है। इसके लिए आपने ये लिख दिया। इसके लिए आप क्या लिखोगे, इसकी वेलोसिटी क्या है, v dash is equals to F into lambda dash, है ना। यहां पे लिखोगे v dash is equals to F into lambda dash, ठीक है ना। तो इसको लिखो वैसे ही, है ना। तो एफ तो सेम है दोनों में, ये v डैश क्या है, रूट टू टाइम्स we है, रूट टू टाइम्स we है, और यार ये क्या है, two times x dash, the distance between the two nodes now. अब जो डिस्टेंस बिटवीन टू नोड्स होगा वो एक्स डैश है। तो ऑब्वियसली बात है, अगर ये लैम्डा बाई टू है, ये लैम्डा बाई टू है, तो ये टू एक्स है ना, समझ गए मेरी बात, ये कैसे लिखा है। अब यार डिवाइड करो इन दोनों को, आंसर आ गया। डिवाइड करो इन दोनों को, आंसर आ गया। बहुत ही बेकार क्वेश्चन है, बेकार क्वेश्चन है। One by root two is equals to x by x dash, तो आपका एक्स डैश क्या आया, root two x. Good question, ठीक है, डन। तो आई होप आपको आज की क्लास अच्छी लगी, और अगर अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना। और हमारा स्केड्यूल आपको पता है, बहुत जल्दी ये थ्री डॉट ओ खत्म होने वाला है, खत्म होने वाला है। उसके बाद क्या है, क्या सब कुछ खत्म हो जाएगा उसके बाद? नहीं, उसके बाद कुछ नया आने वाला है। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि वो जो नई चीज़ है, वो जो नई चीज़ है उसके लिए हम कल परसों में, है ना, फोर्थ, अ, चार तारीख को हमारी पूरी टीम मिल रही है। Our entire team is going to unite in Bangalore and we are going to have meetings. तीन दिन के लिए मीटिंग्स होगी, और तब तक के लिए आप मुझे सारे फीडबैक्स भेज सकते हो टेलीग्राम के माध्यम से। मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं, for the very first time in the history of Unacademy JEE आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर पाओगे। You will be able to contact with me. और मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि कॉन्टैक्ट मैं आपको कहां देने वाला हूं वो भी आपको बता रहा हूं, ठीक है। So I am going to give you the contact बच्चों ऑन द Telegram Channel, है ना। अगर आप T dot M E slash Namo chat पे अभी आएंगे, if you come to the channel T dot M E slash Namo chat, है ना, ये वाला जो मेरा, अ, Namo Kaul Telegram Channel है, है ना, तो मैं इस पर पिन कर रहा हूं, ठीक है। I am pinning this, uh, the way to contact with me, ठीक है। और ये मैं चार तारीख से कॉन्टैक्ट, तो आप नंबर सेव कर सकते हो, आप मुझे हाई लिख सकते हो, ठीक है। But please don't call me, that is, uh, please, uh, make a promise don't call me, क्योंकि मैं पिकअप नहीं कर पाऊंगा, ठीक है। मैं वहां पे पिन कर रहा हूं, ठीक है। So I am pinning it right now, okay, it is, uh, यहाँ पे आपको दिख जाएगा पिन्ड कमेंट्स में, T dot M E slash Namo chat में, ठीक है। ओके, काफ़ी सारे बच्चे कमेंट भी करने लग गए वहाँ पे। <laughs> रुको यार, वो नंबर क्या था, ठीक है, जस्ट अ मिनट एवरीवन, हाँ yes it is this one, ठीक है, इट इज दिस वन। मैंने इसको पिन कर दिया है और व्हाट्सएप कर सकते हो आप इसमें मुझे, ठीक है ना। You can WhatsApp me, I will just pin this also. So now this is also pinned, ठीक है। So I have pinned it right here, आप जाके देखो, दे, <laughs> आके ही देख सकते हो, ठीक है ना, आके ही देख सकते हो। तो डेफिनेटली यार चैनल को आप सब्सक्राइब, इसमें काफी सारा अमेजिंग कंटेंट भी शेयर होने वाला है पीडीएफ फॉर्म में, एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट होगा वो आपके लिए, ठीक है ना, एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट होगा। Sanika thank you, Anurag thank you, ठीक है ना। इस पे आप मुझे हाई लिख सकते हो, just you can write a hi to me, है ना। So no problem, you can all write a hi to me over there, ठीक है। तो आपसे सबसे फीडबैक लिया जाएगा, तुम सबसे फीडबैक लिया जाएगा in the new thing that we are doing, जो हम नई चीज कर रहे हैं उसमें आपसे पूरा फीडबैक लिया जाएगा। तो डेफिनेटली इसका पार्ट बनिए। So thank you so much बच्चों। और, अ, Telegram Channel हमारा जो टीम का है T dot M E slash live JEE, इसका पार्ट बन जाइए। और T dot M E slash Namo chat, ठीक है, T dot M E slash Namo chat इस Telegram Channel का भी पार्ट बन जाइए। आपको पता है यार यहाँ पे मैंने वो पिन कर रखा है, मैं यहाँ पे लिखना नहीं चाहता, तुम मेहनत करोगे तभी पता चलेगा, ठीक है ना। एंश्योर करो, ज-, ज्वाइन करो, वहाँ पे पिन मैसेज देख लेना, अ, मेरे Telegram Channel पे, है ना, ठीक है। सो दैट्स वन थिंग। उसके अलावा T dot M E slash live J है, sorry, T dot, uh, sorry, live daily dot me slash J, यार ये वो, अ, लिंक है जहां पे आपको सब कुछ मिल जाता है फ्री में, है ना, गोल्ड माइन है। बट यार ये बना ही पढ़ाई के लिए, तो यार ये गोल्ड माइन है तो ये एक डायमंड माइन है। You can access everything from here, live class environment है, live polls, leader boards, live doubt solving, live interaction, everything is at one place. Performance analysis के टूल्स हैं, वीकली टेस्ट सीरीज, डीपीपी क्विजेस आपको यहाँ पे मिलती है। इंडिया के बेस्ट टीचर से पढ़ने का मौका मिलता है। अनअकैडमी नंबर वन क्यों है? क्योंकि यार if you want to be the best, learn from the best. यहाँ पे इंडिया की नंबर वन टीम पढ़-, पढ़ाती है जिसको पंद्रह से बीस लाख बच्चे फॉलो करते हैं। इंडिया के पहले digital authors and also the authors of the top ranker series, जो इंडिया की top IIT JEE, अ, jee mains और एडवांस की प्रैक्टिस वाली किताब है, ठीक है ना, प्रैक्टिस वाली किताब है, है ना, ठीक है। सो दैट्स वन थिंग। उसके अलावा मैं आपको ये एक और चीज़ बताना चाहता हूँ, उसके अलावा मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि यार यहाँ पे और कौन पढ़ाता है। उसके अलावा वाइब्रेंट, बंसल्स, न्यूक्लियस, कोटा के टॉप एजुकेटर्स आपको यहाँ पे पढ़ाते हैं। The China batch, Chaitanya Narayana batch, इसके टीचर्स आपको यहाँ पे पढ़ाते हैं। तो ये सारी चीजें आपके लिए यहाँ पे है। Thirty plus top authors of the country आपको यहाँ पे पढ़ाते हैं। सो डेफिनेटली यार इनका आप, अ, फायदा उठाइए। Be a part of the number one platform, और आपको पता चलेगा कि यार जब आप इंडिया के नंबर वन टीम से पढ़ते हो जिन्होंने इतने अच्छे रिजल्ट्स प्रोड्यूस किए, हंड्रेड परसेंटाइल तीन बार लगातार, और उसके बाद ऑल इंडिया रैंक वन, रैंक वन से लेकर रैंक वन थाउजेंड, शायद ही ऐसी कोई रैंक होगी जो इन टीचर्स ने प्रोड्यूस नहीं करी है। जो एक चीज आपको किसी भी इंस्टीट्यूट में नहीं मिलती है हिंदुस्तान में, वो ये है कि आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स में आपको चॉइस नहीं मिलती है। यहाँ पे आपके बच्चे के हाथ में पावर है कि वो कौन से बैच में एनरोल करना चाहता है। ये नेटफ्लिक्स की तरह one subscription unlimited access. Unacademy में आप अपना बैच खुद चूज कर सकते हो, आप मल्टीपल बैचेस से भी पढ़ सकते हो, ठीक है ना। So that's one thing. Unacademy का सब्सक्रिप्शन कैसे लेना है, अनअकैडमी की लर्निंग ऐप आप इंस्टॉल, इंस्टॉल कर सकते हो। Once you install the Unacademy's learning app, उसके बाद आप, uh, सिंपल है, है ना, आई आई टी JEE नीट अपना गोल सेलेक्ट कर सकते हो, and then you can just take the subscription. Plus का भी ले सकते हो, आइकॉनिक भी ले सकते हो। आइकॉनिक में कुछ एक्स्ट्रा चीजें होती हैं, आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। आपको live test, quizzes, personal coach, study planner, है ना, हार्ड कॉपी के notes, ये सारी चीजें आपको मिलती है, ठीक है। और इसमें थोड़े कम प्लान्स होते हैं, बट यार these are the best things you can take. मतलब इलेवेंथ, नाइन्थ और टेंथ वाले बच्चों के लिए, अ, twenty four months, eight, और एट, एटीन मंथ्स का सब्सक्रिप्शन है, ठीक है। बारह महीने का आपका ट्वेल्थ एंड ड्रॉपर्स वाले बच्चों के लिए है और छह महीने का। तो यार ये आप आइकॉनिक में ले सकते हैं। प्लस में आपके पास और भी ज़्यादा ऑप्शंस होते हैं, ठीक है, और प्लस से बाद में अपग्रेड भी कर सकते हो, तो कोई बड़ी बात नहीं है। तो यार प्लस अफोर्डेबल है और आइकॉनिक का प्राइस थोड़ा ज़्यादा है, तो डेफिनेटली आप इंश्योर करना कि आप प्लस तो ले ही लो, ठीक है ना, बिकॉज आपको सब कुछ मिलता है। एक और चीज मैं बताना चाहता हूं, अगर आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट चाहिए तो आप ये कोड यूज कर सकते हो, नमो, नमो या NAMOLIVE या मैक्स, इन तीनों में से आप कोई भी कोड यूज कर सकते हो तो to get the maximum possible benefit on Unacademy. आपको हमारी पूरी टीम की गाइडेंस मिलेगी, है ना। नॉट जस्ट दैट, अगर कोई एक्स्ट्रा मंथ्स का ऑफर होगा तो वो भी एप्लीकेबल हो जाएगा। तो ये तीनों कोड्स जो है बच्चों, नमो या Max, they are configured to give you the maximum benefit on Unacademy, है ना, ये भी ऑल थ्री ऑफ देम, ठीक है ना। So that's one thing. Thank you so much. Junoon-e-JEE Test Series आ रही है, मैं आपको बताना चाहता हूं, है ना। तो यार यू कैन सी हियर, तो इलेवेंथ दिसंबर को आपकी Junoon-e-JEE Test Series हो रही है, मॉक, वीकली मॉक टेस्ट। अब यार क्योंकि हम इतने बिजी हैं तो हमने इसकी फ्रीक्वेंसी कम कर दी है, पहले हर वीक थी, अब ये बाई वीकली होगी, फोर्टनाइटली होगी। तो यार आप ज़्यादा अच्छी तरीके से प्रिपेयर कर सकते हो। काफ़ी सारे बच्चों ने हमें फीडबैक दिया कि नमो सर यार ये तो बहुत ज़्यादा हो रहा है सर, है ना, पहले हम एक भी टेस्ट नहीं देते थे और अब आप इतने सारे टेस्ट दे रहे हो। तो यार डेफिनेटली जब जेई आएगा तब हम फ्रीक्वेंसी बढ़ा, बढ़ाने की सोचेंगे, तब तक आप खाली नमो या मैक्स कोड यूज करके इस Junoon-e-JEE Test Series का पार्ट बन सकते हैं। ये हमारी टीम की मॉक टेस्ट सीरीज है, इसका पार्ट जरूर बनिए। ये हिंदुस्तान की सबसे बढ़िया टेस्ट सीरीज है जिसमें हमने बेसिकली एक बहुत ही एम्बिशियस टारगेट, अ, सेट किया था कि इंडिया के दो लाख से ज्यादा बच्चे इस टेस्ट सीरीज को दें, मतलब ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात थी, ठीक है। उसके अलावा आप देख सकते हैं दिसंबर में जितनी भी, जितने भी सारे बैचेस आ रहे हैं वो आपके पास, आ, आपको यहाँ पे दिख रहे हैं। इलेवेंथ के लिए कुछ है, ट्वेल्थ के लिए कुछ है, थर्टींथ के लिए कुछ है। नॉट जस्ट दैट, जो बैचेस ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं आप उनका भी पार्ट बन सकते हो। नेटफ्लिक्स की तरह un-, one subscription unlimited access, be a part of the JEE combat, ये सारी चीजें अगर आप अनअकैडमी का ऐप इंस्टॉल करेंगे आपको एक कोड मांगेगा वो, यूट्यूब के स्टूडेंट्स के लिए सिंपल कोड है मैक्स या एन ए एम ओ या एम ए एक्स, ठीक है, कोई भी आप कोड यूज कर लेना। आप मुझे इंश्योर करो कि आप टेली, आ, हर एक प्लेटफॉर्म पे आप मुझे फॉलो कर लेना, स्पेशली टेलीग्राम में आप आ जाना। थैंक यू सो मच बच्चों, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, बिकॉज लाइक वही करता है जिसका दिल बहुत बड़ा होता है। So thank you so much everyone, take care, see you, bye bye.